हम्म। दोस्तों उधर मैं लाइव सोच के पढ़ा रहा हूं, इधर पता चल रहा है कि लाइव हुआ ही नहीं है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार GA by Piyush sir पर, जो है जीए जी के जीएस का वन स्टॉप सेंटर। तो दोस्तों आप कह रहे होगे कि सर बेस्ट 200 आज नौ बजे ना होकर के Capsule की मैराथन हो रही है, क्योंकि दोपहर में आज आप लोगों के एग्जामिनेशंस थे दोस्तों, जिसकी वजह से मैंने ये इस क्लास को रात को नौ बजे शिफ्ट कर दिया। ठीक है, तो दोस्तों ताबड़तोड़ तरीके से इस चैनल को, जिसमें कि हम लोग हर चैनल के कंपाइलेशन को लेकर के चल रहे हैं, जितने भी प्लेटफॉर्म पे कैप्सूल्स आए हैं उसके कंपाइलेशन के साथ आपको Piyush sir अपना Capsule दे रहे हैं, जो कि वन लाइनर नहीं है, डिटेल्ड है। क्योंकि अब वन लाइनर जो पीडीएफ मैंने देखे हैं लोगों के चैनलों के, वो वन लाइनर है, वन लाइनर से अब क्वेश्चंस आने नहीं है, क्योंकि अब आपके एग्जाम में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं और आने लगे हैं दोस्तों, इसके लिए तैयार रहिए। इसलिए मैं आप लोगों को डिटेल में पढ़ाता हूं, एक्सप्लेन करता हूं, ताकि आप लोग मैक्सिमम अटेम्प्ट करें। और वैसे भी आप GA by Piyush sir channel के विद्यार्थी हैं तो आप मैक्सिमम अटेम्प्ट करके आते हैं और अपने अपने सपनों को पूरा करते हैं। अभी कल एल आई सी ए ओ का रिजल्ट आया, मेरे बहुत सारे बच्चे सेलेक्ट हुए। दोस्तों जिन लोगों ने कल Capsule Marathon Class नहीं की थी, कल दोपहर में साढ़े बारह बजे ये क्लास हुई थी, वो लोग जरूर कर लीजिएगा। जिन लोग के आज एग्जामिनेशन रहे होंगे उन लोगों ने कल की मैराथन क्लास नहीं की रही होगी। तो दोस्तों कम से कम तीन दोस्तों तक जरूर पहुंचाइए इस क्लास को, आ, क्योंकि ये आपका चैनल है और आप लोग इस चैनल की मदद कीजिए, उन तीन दोस्तों की भी मदद कीजिए। तो ग्रुप्स में, टेलीग्राम में, व्हाट्सएप ग्रुप में, जहां भी आप पहुंचा सकते हैं उनको पहुंचाइए। मैंने लिंक्स भी भेजे हैं आप लोगों को व्हाट्सएप पे, पीडीएफ्स भी भेजे हैं, उन्हें भी आप अपने दोस्तों तक पहुंचाइए और उन्हें बताइए कि भाई पूरी क्लास यहाँ पे चलती है, ये गेम चेंजर बैच है, फ्री में यूट्यूब पे अवेलेबल है, पूरी बैंकिंग पढ़ लो, हजारों रुपए दोगे तो भी ऐसी बैंकिंग तुम नहीं पढ़ पाओगे इतनी डेप्थ में। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों ये ताबड़तोड़ क्लास आपकी रोज होती है डेली मैराथन की, और उसके बाद बेस्ट 200 की क्लास भी हमारी चलती है। ओके, तो GA by Piyush sir Telegram को भी दोस्तों आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, पीडीएफ वहां पे मिल जाती है। ओके, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों डेली न्यूज Current Affairs की क्लास रोज सुबह साढ़े छह बजे होती है, जिसमें मैं आप लोग को द हिंदू के पूरे न्यूज़पेपर पढ़ाता हूं। फिर सबसे तेज, सबसे पहले, सबसे ज्यादा Current Affair विद डिटेल और विद स्टैटिक जीके देता हूं, ताकि आपके एग्जामिनेशन में कोई भी नंबर ना छूटे। ठीक है, बात समझ में आ रही है? Very good.
तो दोस्तों ये क्लास आपको एग्जामिनेशन टाइम में बिल्कुल मिस नहीं करना है, कोई भी क्लास मिस नहीं करना है, क्योंकि आप वीकली हो चाहे मंथली हो चाहे सिक्स मंथ हो, वहां पे वो रिवीजन ही होती है। रॉ मटेरियल तो यही होता है जहां पे सारे Current Affairs कवर होते हैं, और आपके एग्जामिनेशन में आप जिसको इंपॉर्टेंट नहीं समझते वही एग्जाम में आ जाता है, इसलिए इस क्लास को मिस नहीं करना है। बाकी सारी तो केवल इंपॉर्टेंट क्लासेस का रिवीजन होता है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, लेकिन सारे क्वेश्चंस तो यहां पे मिलते हैं, इसलिए इसको आप मिस नहीं कर सकते, ठीक है। इसके बाद मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को भी आप लोग जुड़ जाएं ताकि हाँ सारी अपडेट आपको मिलती रहे। ओके, यहाँ समीना ने उसके लिंक भी दे दिए हैं। ओके, तो द हिंदू न्यूज़पेपर के आर्टिकल्स को मैं इसलिए लेता हूं ताकि पांच बजे की खबर साढ़े छह बजे दे देता हूं। पांच बजे जो सुबह न्यूज़पेपर में आता है दोस्तों, वो साढ़े छह बजे आपको अपडेटेड दे देता हूं तुरंत, जो बाकी चैनल पे आपको बाद में मिलते हैं एक दो दिन बाद, वो चीज दोस्तों तुरंत अपडेट करके आपको मैं आप लोग को सबसे पहले प्रोवाइड कराता हूं। वीकली करंट अफेयर इस बार होगा दोस्तों, कल सुबह होगा, इसे भी याद रखिएगा, कल सुबह आठ बजे। ओके, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया दोस्तों, यहां पे लास्ट क्लास में हम लोग ने ये सारी चीजें पढ़ी थी, ठीक है। एजियास इंश्योरेंस में पहली भारत की कंपनी जिसमें 74% एफडीआई हुई थी, किस बैंक ने बेचा था, किस बैंक की बची है हिस्सेदारी, बैंक ऑफ बड़ौदा ने क्या क्या लॉन्च किया था, इसके हेड कौन है, एआईआईबी का पोस्टमार्टम किया था, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक का, एनपीसीआई का, उनकी दोनों सब्सिडियरी एनआईपीएल और एनबीबीएल का पोस्टमार्टम किया था, पीएफआरडीए का पोस्टमार्टम किया था, सेवन जीआई टैक्स और जो जीआई टैक्स इधर बीच आए हैं उनका दोस्तों आप लोग को पोस्टमार्टम मैंने किया था लास्ट क्लास में, यानी कल की क्लास में, कल यानी कि दोस्तों फ्राइडे वाली क्लास में, छठवीं क्लास में, ये सातवीं क्लास है। सॉरी यहाँ पे पार्ट फाइव लिखा है, इसे मैं चेंज करना भूल गया हूं, ये दोस्तों पार्ट सेवन है। ओके, ये सारी चीजें हम लोगों ने दोस्तों पढ़ी थी कल की क्लास में, हम लोगों ने ये सारी चीजें पढ़ी थी। कल दोपहर में क्लास हुई थी साढ़े बारह बजे। ओके, बैड बैंक के दो पार्ट हैं, आईडीआरसीएल और एनएआरसीएल। इसके ऊपर statement based question last year आया था, लास्ट ईयर भी Capsule डिस्कशन में मैंने कराया था, क्योंकि वन लाइनर से तो कुछ होना नहीं है जो आपके Capsule में वन लाइनर है। तो डिटेल्ड में आईटीआर कितना फाइल हुआ है, थर्टी फर्स्ट जुलाई लास्ट डेट थी, इन सब चीजों के बारे में कल हम लोग ने बड़े विस्तार से चर्चा करी थी दोस्तों, ठीक है। अब इसके आगे से हम लोगों को पढ़ना है। ओके, सब लोग रेडी हैं? सब लोग रेडी हैं? अब इसके आगे से पढ़ना है। ओके, चलिए बहुत बढ़िया।
दोस्तों स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक कहां की बैंक है, फटाफट बताइएगा। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक ने कहा है कि जो प्रति व्यक्ति आय है भारत की, जो पर कैपिटा इनकम है, वो 2030 तक 70% बढ़ जाएगी। यानी अभी 2450 डॉलर है, ये दोस्तों 4000 डॉलर हो जाएगी 2030 तक प्रति व्यक्ति आय, ठीक है। अभी दोस्तों कुछ दिन पहले जो है एसबीआई ने भी बोला था कि 2027 तक हम इंडिया जो है थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी हो जाएंगे और 2047 तक हम डेवलप्ड कंट्री हो जाएंगे। ये दोनों बात बार बार मोदी जी दोहरा भी रहे हैं। ओके, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद भाई। निहारिका को भी बधाई दो और मोनिका को भी बधाई दो। मोनिका भी आ, कल मुझे ज्वाइनिंग लेटर भेजी है मध्य प्रदेश ग्रामीण बैंक का, और निहारिका तो एल आई सी ए ओ का निकाल ही चुकी है। तो इन दोनों लड़कियों को आप लोग बधाई दीजिए, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे बच्चों ने जो है, मैंने तो स्क्रीनशॉट सबके GA by Piyush sir Telegram पे भेजा ही है। ओके, क्लियर है। आज मैं सबकी फोटो भी कम्युनिटी में लगा दूंगा, सबके स्क्रीनशॉट सब लोग, ठीक है। तो भैया ये हमारे विद्यार्थी हैं, सिलेक्शन तो होना ही है। मेरे बच्चे ज्यादा दिन तक मेरे साथ नहीं रहते, मैं उन लड़कियों के पिता की तरह दुख मनाता हूं, खुशी के आंसू मनाता हूं। दोस्तों वो मेरे साथ ज्यादा दिन रहते नहीं है, क्योंकि मैं उनका विदाई कर देता हूं सिलेक्शन दिला करके, ठीक है। तो ये बात याद रखिए, जब भी बच्चे सेलेक्ट होते तो कहते सर आप सही कहते थे कि आपके बच्चे ज्यादा दिन आपके साथ नहीं रहते, ठीक है। तो दोस्तों यहां पर जो है बाघों की आबादी जो है वो 3925 होने का अनुमान है। यहां कई आंकड़े दोस्तों चल रहे हैं, 3925 का आंकड़ा है, ये अनुमान है दोस्तों। 6.1% की ग्रोथ है। सबसे ज्यादा अगर देखा जाए तो टाइगर्स कहां पर हैं दोस्तों, मध्य प्रदेश में है 785, इसे टाइगर स्टेट कहा जा रहा है। उसके बाद कर्नाटका में है, फिर उत्तराखंड में है, फिर महाराष्ट्र में है। मिजोरम और नागालैंड में जीरो टाइगर हैं दोस्तों, ठीक है, क्लियर है। झारखंड में एक है, अरुणाचल प्रदेश में 9 है। इसके बाद दोस्तों अगर हम लोग बात करें तो एग्जैक्ट जो आंकड़ा आया है वो 3682 का आया है और 3900 का अनुमान है। इतने के साक्ष्य मिल गए हैं कि भाई ये इसके फोटोग्राफी के एविडेंस है या ये एविडेंस है, इतने को तो इन्होंने अपने मतलब गिना है सही से। बाकी इन्होंने और भी माना है कि और भी हैं 300 जो हम लोगों को पदचिन्ह मिलते हैं, लेकिन हम लोग उनको देख नहीं पाए हैं। ओके, क्लियर है। 70% पूरी दुनिया के टाइगर का पॉपुलेशन जो है वो इंडिया में रहता है। इंडिया के बाद अगर सेकंड नंबर पे है तो रशिया है और वो मात्र 500, इंडोनेशिया 393, फिर नेपाल 355।
तो टॉप फाइव कंट्रीज भी पूछ सकता है, थाईलैंड भी है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। टॉप फाइव कंट्रीज इसलिए याद भी रखना है क्योंकि पांच ऑप्शन आपके एग्जाम में होते हैं। ओके, तो किसी भी चीज को आप कम से कम फाइव तो याद रखा कीजिए, टॉप फाइव ऐसे भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाते हैं, ठीक है। ओके, तो दोस्तों कैमरा ट्रैप्ड और गैर कैमरा ट्रैप्ड से 3925 का अनुमान लगाया जा रहा है, लेकिन इसे हम नहीं मानेंगे, ठीक है। बात समझ में आ रही है। सबसे ज्यादा अगर बात करें दोस्तों तो कहां पर आपको टाइगर मिलते हैं, किस नेशनल पार्क में, तो वो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है जो भारत का फर्स्ट नेशनल पार्क है, ठीक है, वो उत्तराखंड में है, याद रखिएगा। 29 जुलाई को टाइगर डे, 10 अगस्त को लायन डे और एलिफेंट डे 12 अगस्त को। बिल्कुल सही जवाब है आप लोगों का, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों भारत और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने राजस्थान में जो है अतिरिक्त वित्त पोषण के रूप में 200 मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं, इसे याद रखिएगा। ओके, क्लियर है, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। एशियन डेवलपमेंट बैंक जिसकी स्थापना 19 दिसंबर 1966 को हुई थी, मंडलयोंग मेट्रो मनीला दोस्तों फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर है। मसत्सुगु असाकावा इसके हेड हैं। अशोक लवासा जो हमारे यहाँ पे इलेक्शन कमिश्नर थे वो इसके दोस्तों जो है वाइस प्रेसिडेंट है। वाइस प्रेसिडेंट दोस्तों अनिल किशोर हैं आपके आ, new development bank BRICS bank में, और उर्जित पटेल है वाइस प्रेसिडेंट, उर्जित पटेल है vice president Asian infrastructure investment bank में। कल मैंने इन सभी बैंकों का पोस्टमार्टम किया था, कल वाले कैप्सूल क्लास में ही। दोस्तों एशियन डेवलपमेंट बैंक के डायरेक्टर जो है इंडिया के लिए ताकियो कोनिसी हैं, समीर कुमार खरे ईडी हैं और 68 कंट्रीज इसकी मेंबर हैं। 19 दिसंबर 1966 में ये दोस्तों आई थी। 19 दिसंबर 1961 में दोस्तों गोवा आजाद हुआ था पुर्तगीज से, पुर्तगालियों से। ओके, आज मैंने एशियन डेवलपमेंट बैंक का पोस्टमार्टम भी किया था कि किस राज्य को कितने लोन दिए गए हैं। आज सुबह मैंने आप लोगों को पढ़ाया है, शायद आज ही सुबह पढ़ाया ना, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने किस राज्य को कितने लोन दिए हैं, क्यों दिए हैं, पूरी एक लिस्ट पढ़ाई है आज सुबह वाले करंट अफेयर की क्लास में। आज सुबह वाले करंट अफेयर की क्लास में मैंने बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिस्ट दिए हैं जो एग्जामिनेशन के लिए बहुत जरूरी है, इसलिए मैं कहता हूं कि सुबह साढ़े छह बजे वाली क्लास मिस नहीं करना है किसी भी हाल में। एग्जामिनेशन तक मेरी बात सुन लो, क्योंकि आप तो गुलगप्पे लगा करके बैठे हुए, आप गुलगप्पे की भीड़ की तरह आप जाके वहां पढ़ रहे हो भाई, जहां पे भीड़ बहुत दिख रही है। अब भाई जहां भीड़ बहुत दिख रही है वो तुमको राज्य दर्शन करा रहा है, तुम्हारे कौन से एग्जाम में राज्य दर्शन आने वाला है? तुम लोग भी भीड़ बने हुए हो, क्या बताया जाए तुम्हें, क्या समझाया जाए? तुम कोई एनालिसिस करते हो कि तुम्हारे जिस एग्जाम में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं, एमओयूज आ रहे हैं, वो तुम्हारा ये टीचर पढ़ा रहा है? जो चीजें आ रही हैं वो क्या पढ़ाया जा रहा है? क्या तुम्हें ऐसी चीजें पढ़ाई जा रही है जो तुम्हारे एग्जाम से मतलब नहीं है? तुम्हारे एग्जाम से मतलब नहीं है उसका, लेकिन तुम पढ़ रहे हो क्योंकि गोलगप्पे की दुकान पे भीड़ ज्यादा है। तो भैया सिलेक्शन भी वैसे ही होगा फिर, क्योंकि जब तुमने पढ़ा ही नहीं है तो उतना ही अटेम्प्ट करके आओगे जितना पढ़े हो। भीड़ ही भेड़ बन जाओगे, भीड़ के साथ रहोगे। और भीड़ से अगर आपको ऊपर आना है, टॉपर जाना है, तो आपको वो काम करना होता है जो भीड़ नहीं कर रही है। भीड़ से अपोजिट जाना होता है। लीके लीक चले दोस्तों, ये सारे जो होते हैं नॉर्मल लोग, लीक छोड़ तीन चले शायर शेर सपूत, शायर शेर सपूत, ये लीक पकड़ के नहीं चलते, वो दुनिया में अलग चलते हैं, दुनिया से अलग चलते हैं, तभी वो अलग नाम बनाते हैं। दोस्तों निशा बिश्वाल जो है दोस्तों, अमेरिका की इंटरनेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉर्पोरेशन की डिप्टी सीईओ बनने वाली इंटरनेशनल रिलेशन में दोस्तों अमेरिका में इस पोजीशन पे पहुंचने वाली भारतीय हैं, जो कि गौरव दोस्तों यहां पे दिला रही हैं भारतीयों को। ठीक है, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। भाई साहब मैंने देखा है कि बच्चों को जो बैंकिंग के बच्चे जो बैंकिंग की तैयारी करें, नीला थोथा पढ़ रहे हैं जाके, नीला थोथा बुझा हुआ चूना, तुम्हारे एग्जाम में आएगा क्या ये सब? मैं देख रहा हूं कैसे तुम लोग तैयारी करते हो। तैयारी का मतलब पढ़ना नहीं होता है, तैयारी का मतलब होता है स्ट्रेटेजी। स्ट्रेटेजी आप समझिए कि स्ट्रेटेजी बहुत इंपॉर्टेंट है जी। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं, मेरे एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पिछले साल क्या पूछा गया था, इस साल का पैटर्न क्या है। दोस्तों अमेरिका के प्रेसिडेंट के द्वारा जो प्रेसिडेंट की एक्सपोर्ट काउंसिल है वो बनी है समीना सिंह, और यूएनडीपी के डिप्टी हेड बने हैं भाई साहब जू हॉलियांग। यूएनडीपी ने भी नीति आयोग के साथ टाई अप किया, मैंने आपको पढ़ाया था, है ना। यूएनडीपी ने किसके किसके साथ टाई अप किया ये जरूर जाके पढ़िएगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर है दोस्तों। First Indian council member of the Institute of Chartered Accountant in England and Wales, ये विशेष सी चौंडियोग बने हैं, ये भी याद रखिएगा। ओके, हार्वर्ड की वाइस प्रेसिडेंट और फाइनेंस और सीएफओ रितु कालरा बनी है। अमेरिका के इतिहास में पहली बार महिला मुस्लिम जज ये नुसरत चौधरी बनी है, ये भी याद रखिएगा। रेलवे बोर्ड में दोस्तों जो है जया वर्मा जो है अभी हेड बनी है अनिल नोहाटी की जगह पर। आज ही सुबह मैंने सारी महिलाओं की एक लिस्ट पढ़ाई है, आज मैंने आप लोगों को पढ़ाई है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? सर जी इंग्लिश में बताएं, समझ नहीं आ रहा है।
भैया इंग्लिश तो हमें ही नहीं आता है, इंग्लिश में कैसे पढ़ाएं यार, इंग्लिश में कैसे पढ़ाएं भाई, हमको तो इंग्लिश नहीं आता है। अब भाई यहाँ पे देखो जैसे इंग्लिश लिखा हुआ है, अब मैं इसको हिंदी में बोलना हूँ कि रतन टाटा को महाराष्ट्र सरकार ने पहला उद्योग रत्न अवार्ड मिला। क्या तकलीफ हो रही है तुमको? Capsule पीडीएफ के लिए GA by Piyush sir Telegram को ज्वाइन करिए, और अगर आपको अलग अलग चैनल्स के Capsule पीडीएफ चाहिए तो eight two double nine two eight seven eight one two पे जो है दोस्तों संपर्क करिए, व्हाट्सएप करिए मुझे। क्या दिक्कत आ रही है इसमें, क्या नहीं समझ में आ रहा है? कौन सा इसमें शेक्सपियर का इंग्लिश लिख दिया गया है कि जो तुम नहीं समझ पा रहे हो? मैं तो बोल तो हिंदी में ही रहा हूं, बोलोगे तो मैं मराठी में भी बोल दूंगा। रतन टाटाना महाराष्ट्राचा पहिला उद्योग रत्न अवार्ड पुरस्कार जाहीर। जेवण झाला खाऊन झाला इकडे या तिकडे जा। बताओ, मैं मराठी में भी बोल दूंगा। और बताओ, गणपति बप्पा मोरिया, पुरसा वर्षी लौकरिया, जन्म दिवस की हार्दिक शुभका शुभेच्छा। और बताओ दोस्तों, डॉक्टर अब्दुल कलाम जी जो कि भारत के अठारहवें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे और भारत रत्न भी प्राप्त थे, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया भी थे दोस्तों, आ, इनके ऊपर दोस्तों जो है बुक लॉन्च की गई है, doctor APJ Abdul Kalam memories never dies. Memories never dies दोस्तों ये जो है मैंने पढ़ा दिया, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है दोस्तों। ये किताब उनकी तमिल किताब नीने वुगलुक्कू मारन मिल्लई का जो है अंग्रेजी अनुवाद है दोस्तों, याद रखिएगा। ये बुक जो है उनकी भतीजी डॉक्टर नाजिमा मकेरियार और उनके प्रतिष्ठित इसरो वैज्ञानिक जो उनके साथ हमेशा रहे हैं डॉक्टर वाई एस राजन, जो कलाम के करीबी विश्वास पात्र थे, इनके द्वारा जो है लिखी गई है, ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है, ओके, चलो बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। तो दोस्तों रामेश्वरम में जो है आ, मंदिर के गुंबद पे जो है एपीजे अब्दुल कलाम की मूर्ति लगी हुई है, सोचो। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का बर्थडे 15 अक्टूबर को, 15 अक्टूबर को स्टूडेंट्स डे के रूप में मनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। दोस्तों राग प्रकाश जो है राग प्रकाश ओम प्रकाश कौल जो है ये हिमाचल प्रदेश के सीएम के द्वारा जो है रिलीज की गई बुक है राग प्रकाश, जो ओम प्रकाश कौल ने लिखी है। As the will टर्न्स दोस्तों जो है ये रणजीत प्रताप ने लिखी है, जिसे कि रिलीज किया है, विमोचन किया है एम वेंकैया नायडू जी ने, जो कि जगदीप धनखड़ जी के पहले भारत के उपराष्ट्रपति थे। अब जगदीप धनखड़ जी भारत के फोर्टीन्थ वाइस प्रेसिडेंट हैं, जो कि राज्यसभा के चेयरमैन भी हैं, जिन्होंने दो महिलाओं दो पुरुषों को भी अपने प्रतिनिधि के रूप में चुना है, जिसमें कि एक नागालैंड की महिला जो है दोस्तों चेयर करने वाली पहली महिला बनी, और एक पीटी उषा भी हैं दोस्तों। पीटी उषा जो भारतीय ओलंपिक संघ की भी हेड हैं। कौन मराठी ज्यादा बोल रहा है? मैंने वेड़ लागली अटा माजी सटकली, अभी और बोल देंगे मराठी दो चार, ठीक है। तुम लोग एकदम शांत रहो, गुस्सा ना दिलाओ। दोस्तों prism the ancestral adobe of rainbow Vinod Mankad दोस्तों, और योगा सूत्र फॉर चिल्ड्रेन ये रूपा पाई ने लिखी है। योगा डे नाइन्थ मनाई गई 21 जून को, जिस दिन सबसे लंबा सूर्य सूर्योदय और सूर्यास्त के बीच का टाइम सबसे लंबा होता है कर्क रेखा पर, और कर्क रेखा पे हम हैं ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर। 21 जून को समर सोलस्टाइस डे यानी कि ग्रीष्म संक्रांति भी होती है दोस्तों, याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों प्रधान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कल एक दिन के पर, दौरे पर थे। इकतालीसवें दोस्तों जो है प्राप्त करता थे लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक अवार्ड का। भारतीय संतोष का जनक बाल लाल पाल को कहते हैं। अठारह सौ तिरानवे में गणपति उत्सव की शुरुआत करने वाले, आजादी के आंदोलन को धार देने के लिए गणपति उत्सव की शुरुआत करने वाले बाल गंगाधर तिलक थे, जिन्हें हम प्यार से लोकमान्य तिलक बुलाते हैं। योगा डे की थीम थी योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम। सूरत में एक लाख तिरपन हजार लोगों ने बैठकर रिकॉर्ड बनाया। यूनाइटेड नेशन के हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क में मोदी जी ने दोस्तों 135 देशों से ज्यादा प्रतिनिधियों के साथ बैठकर रिकॉर्ड बनाया। Guinness book of world record United Nation की परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव रुचिरा कंबोज ने दोस्तों लिया, ग्रहण किया। बात समझ में आ रही है, क्लियर? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। ओके क्लियर है, चलो बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। काय झाला, काय झाला तुम्ही दोस्तों? जून में यहाँ पे 8.2 percent India core sector output rise जो है दोस्तों, यहाँ पे वो कोर सेक्टर में कितनी इंडस्ट्रीज होती हैं, एट सेक्टर्स होते हैं, आठ सेक्टर। आज ही सुबह मैंने पढ़ाया कि अभी इस महीने ये आठ परसेंट हुआ है, इस महीने आठ परसेंट हुआ है, पिछले महीने एट पॉइंट टू परसेंट था दोस्तों। अभी दोस्तों आज ही सुबह मैंने पढ़ाया है कि पिछले महीने 9.96 बिलियन यूपीआई का ट्रांजैक्शन काउंट था और अगस्त में दोस्तों 10.5 बिलियन हो गया। ये अभी मैं एकदम लेटेस्ट चीज पढ़ा रहा हूं, किसी चैनल पे नहीं पढ़ाया गया होगा Capsule में दोस्तों, तो होने का सवाल ही नहीं है।
15.76 लाख करोड़, 15 लाख करोड़ तो पिछले महीने भी पार हो गया था, पंद्रह लाख चौंतीस हजार करोड़ जुलाई में, अगस्त में 15.76 हो गया। 9.9 पॉइंट रह जा रहा था नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन, 10, 10 नहीं पार हो पा रहा था, 10 बिलियन पार हो गया। 10.5 बिलियन यूपीआई जो 2016 में आई थी दोस्तों, इतिहास बनाते जा रही है, इतिहास बनाते जा रही है। ट्रांजैक्शन अमाउंट में 47% की ग्रोथ है, काउंट में यानी नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन में 61% की ग्रोथ है। यूपीआई चलेगा कैंपेन चलता है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस 2016 में एनपीसीआई द्वारा मैनेज की जाती है, रेगुलेट आरबीआई के द्वारा की जाती है। ठीक है, एनपीसीआई की सारी सर्विसेज पढ़ के जाइएगा, दो चैप्टर मैंने गेम चेंजर बैच में पढ़ाए हैं। यूपीआई दोस्तों नॉर्मली 1 लाख रुपीस का होता है, 2 लाख जो लोग पढ़ के बैठे हैं निकाल दो दिमाग से। 1 लाख रुपए नॉर्मल, 2 लाख रुपए, 2 लाख रुपए आपके क्या कहते हैं कैपिटल मार्केट में, सेकेंडरी मार्केट में यूज होते हैं, शेयर मार्केट में, और कैपिटल मार्केट के प्राइमरी मार्केट में जैसे आईपीओ के लिए, बॉन्ड के लिए या डिबेंचर के लिए प्राइमरी मार्केट में 5 लाख रुपए तक होते हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया। पेटीएम ने यूपीआई एसडीके लॉन्च किया है, वेरी गुड, बहुत अच्छा। टर्बो यूपीआई किसने लॉन्च किया है? एक्सिस बैंक ने और रेजर पे ने लॉन्च किया, वेरी गुड, बहुत अच्छा। आईएमपीएस पे काम करती है, वेरी गुड। आईएमपीएस 2010 में आई थी, आईएमपीएस की 5 लाख रुपए लिमिट है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो दोस्तों ये बात याद रखिए, यूपीआई 123 पे पांच हजार रुपए पर ट्रांजैक्शन और 5 लाख रुपए पर डे ट्रांजैक्शन यूपीआई 123 पे, और यूपीआई लाइट 200 रुपए से लिमिट बढ़ा के 500 रुपए कर दी गई है, और वैलेट में 2000 रुपए मैक्सिमम रख सकते हैं। ओके, ई रूपी, ई रूपी में भी दोस्तों जो है आपका यूपीआई छुपा हुआ है, ये देखो यूपीआई छुपा हुआ है, ये यूपीआई। ई रूपी में प्रीपेड वाउचर यूज होता है, प्राइवेट कंपनी जारी करेगी तो दस हजार रुपए पर प्रीपेड वाउचर, और सरकारी करेगी तो 1 लाख रुपए पर वाउचर। ये भी पढ़ लेना, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अगर आप यूपीआई ऑटो पे यानी रिकरिंग ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो पंद्रह हजार रुपए लिमिट कर दी गई है, फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज। ये भी नोट कर लीजिएगा, ये भी नोट कर लीजिएगा। नोट कमाना है तो नोट करना होगा दोस्तों। और एकदम ताजा खबर किसी कैप्सूल में नहीं होगा, एकदम किसी कैप्सूल में नहीं होगा कि दोस्तों नरेंद्र मोदी जी ने 1 सितंबर को आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास जी को बधाई दी है क्योंकि उन्होंने दोस्तों ए प्लस रेटिंग लाई है और ए प्लस रेटिंग में भी तीन सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स थे, उसमें भी दोस्तों नंबर वन पोजीशन पे, यानी दुनिया का सबसे बेस्ट गवर्नर फिर चुने गए। अभी सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड्स लंदन ने तो इन्हों बेस्ट गवर्नर का अवार्ड दिया ही था, अब फिर से दोस्तों चुने हैं। पढ़ लेते हैं एक बार क्या लिखा हुआ है। Congratulations to RBI Governor Shri Shaktikanta Das. This is a proud moment for India, reflecting our financial leadership on the global stage. His dedication and vision continues to strengthen our nation's growth trajectory. ये नरेंद्र मोदी जी ने कहा है। We are happy, इसके बाद आरबीआई ने क्या कहा? We are happy to announce that Governor Shaktikanta Das has been rated A plus in the Global Finance Central Banker Report Card. Global finance लिख लो, global finance central banker report cards. Shaktikanta Das has been placed at the top of the list three central bank governors who has been rated A plus. दोस्तों इस ब्लू लिंक पे टिक करते हैं दोस्तों और पहुंचते हैं उस पीडीएफ पे जिस पीडीएफ में यहां पे ये पूरी रेटिंग दी हुई है। ये भी आज सुबह मैंने पढ़ा दिया था साढ़े छह बजे। बताओ मेरे से पहले कोई पढ़ा था इस बात को? सुबह साढ़े छह बजे पढ़ा दिया था भाई साहब, और पूरी लिस्ट पढ़ा दी थी तुम लोगों को सुबह सुबह साढ़े छह बजे पूरी लिस्ट पढ़ा दी थी। तीन रेटिंग बनी है इसमें, एक ए प्लस रेटिंग है, एक ए रेटिंग है, एक ए माइनस रेटिंग है। ए माइनस रेटिंग में बहुत सारे सेंट्रल बैंकों के गवर्नर हैं, ए प्लस में बहुत सारे हैं, लेकिन ए में बहुत सारे हैं, ए प्लस में तीन हैं। वियतनाम के सेंट्रल बैंक, स्विट्जरलैंड का सेंट्रल बैंक और इंडिया का सेंट्रल बैंक। सेंट्रल बैंक मतलब जैसे हमारे यहाँ आरबीआई है, उनके यहाँ कुछ और होगा। दोस्तों स्विट्जरलैंड के सेंट्रल बैंक के governor Thomas J Jordan second number पे दिख रहे हैं। वियतनाम के जो है निगुएन थी होंग ये थर्ड नंबर पे दिख रहे हैं। तीन ही बैंक है जो ए प्लस रेटिंग में, तीन ही सेंट्रल बैंक के गवर्नर हैं जो टॉप थ्री में हैं। इसके अलावा दोस्तों इनको भी पिछले महीने सेंट्रल बैंकिंग अवार्ड लंदन में मिला था, best governor of the year का अवार्ड मिला था, वो अलग न्यूज है। और ये अभी कल की न्यूज है, एक सितंबर की न्यूज है, कल की न्यूज है, एक सितंबर की न्यूज है दोस्तों, ठीक है। इंडिया, स्विट्जरलैंड, वियतनाम। जब वो लंदन वाला अवार्ड मिला था इनको, तो उस समय सेंट्रल बैंक का जो अवार्ड मिला था बेस्ट सेंट्रल बैंक, ये सेंट्रल बैंकर हैं, सेंट्रल बैंक का अवार्ड जो है मिला था वो यूक्रेन के सेंट्रल बैंक को मिला था, ये बात भी याद रखिएगा। ओके क्लियर है, चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों जेट एयरवेज के संस्थापक नरेश गोयल जी गिरफ्तार कर लिए गए हैं, ईडी की कार्रवाई की गई। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का हेड कौन है? इस बार एग्जाम में आएगा इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट का हेड कौन है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट और सरकार लड़ रही है कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट प्रवर्तन निदेशालय के हेड को कब तक एक्सटेंशन मिलता रहेगा।
तो वो कह रहे हैं कि एफएटीएफ का अभी ऑडिट होने वाला है, एफएटीएफ की ऑडिट हो जाएगी, तब तक बढ़ाते रहिए। 15 नवंबर के साथ लास्ट डेट दी गई है। बात समझ में आ रही है? ये दोस्तों केनरा बैंक घोटाला किया था जेट एयरवेज, अभी आज मैंने आपको पढ़ाया था जेट एयरवेज को बेच दिया गया है, मर्जर हुआ है। कौन सी कंसोर्टियम को ये नीलामी में खरीद जो है दोस्तों एनसीएलएटी ने ये जो है कंपनी को बेचा है। संजय मिश्रा ईडी, बिल्कुल सही बात है, इनका बहुत चल रहा है, ईडी जो है बार बार केंद्र सरकार उनका कार्यकाल बढ़ा दे रही है। कोर्ट ने पूछा है कि क्या एक व्यक्ति के ऊपर प्रवर्तन निदेशालय चल रहा है क्या? क्या अगर वो आदमी हटा दिया जाएगा तो एफएटीएफ की ऑडिट नहीं हो पाएगी? एफएटीएफ 39 कंट्रीज इसकी मेंबर है, टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग वाले देशों को ब्लैकलिस्टेड करता है, उनके अकाउंट ब्लॉक करता है। एफएटीएफ का हेडक्वार्टर पेरिस में है। म्यांमार को भी ब्लैकलिस्ट किया है, ईरान को किया है, नॉर्थ कोरिया को किया है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। एफएटीएफ के हेड हैं T Raja Kumar. T Raja Kumar Indian नहीं है, किस देश के हैं? जिस देश के हैं उनका प्रेसिडेंट आज बदला गया है, नया प्रेसिडेंट राष्ट्रपति बना, सुबह मैंने पढ़ाया था। दोस्तों जीएसटी ने इस बार रिकॉर्ड बना दिया 1.59 लाख करोड़। वैसे रिकॉर्ड क्या बना दिया, तीन महीने के निचले स्तर पे है, लेकिन अब डेढ़ लाख करोड़ से ऊपर होने लगा है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। पाकिस्तान ग्रे लिस्ट से बाहर हो चुका है, अब ग्रे लिस्ट में नहीं है। दोस्तों जीएसटी की जो सबसे हाईएस्ट कलेक्शन रही है वो अप्रैल में रही है दोस्तों, ये बात भी याद है। ये भी आज सुबह के द हिंदू न्यूज़पेपर की कटिंग पढ़ा रहा हूं, अभी लोग कल लेके आएंगे तुम्हारे न्यूज जो जहां से तुम पढ़ते हो डेली करंट अफेयर, कल लेके आएंगे वो लोग एमसीक्यू में ये क्वेश्चन, मैं पहले ही से तुमको बता दे रहा हूं। अप्रैल में दोस्तों 1.87 लाख करोड़, अप्रैल में वन, इसीलिए मैं द हिंदू न्यूज़पेपर पढ़ाता हूं रोज सुबह सुबह, ताकि मेरा बच्चा अपडेटेड रहे, जो भी चीज हो रही है अपडेटेड रहे। जैसे मेरे बच्चे को कल ही पता चल गया था कि क्वार्टर वन की जो जीडीपी ग्रोथ रेट आई है वो 7.8% आई है। उसके बाद फिर न्यूज चैनल दिन भर चलाए हैं और न्यूज कटिंग्स में दिन भर चली है। मेरे बच्चे को मैं पांच बजे भोर में जो आता है न्यूज में उसको साढ़े छह बजे पढ़ा के किनारे कर देता हूं। भाई अपना बच्चा अपडेटेड रहना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे जो 8.2% यहाँ पे दिख रहा है ग्रोथ, अभी तो इस बार 8% ही रहा है, पिछली बार जून में 13.1% था कोर सेक्टर की ग्रोथ। आठ की इंफ्रास्ट्रक्चर दोस्तों आते हैं, ठीक है। आठ की इंफ्रास्ट्रक्चर में कौन कौन है? कोयला है, क्रूड ऑयल है, स्टील है, इस्पात, सीमेंट है, बिजली है, ये सब दोस्तों जो है इसमें आते हैं। ओके, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
Bangalore has become the first Indian city to become the part of the World City Culture Forum. ठीक है, 40 सिटीज नेटवर्क में है दोस्तों, 6 कॉन्टिनेंट के। बेंगलोर 41वां शहर बना है जो इस नेटवर्क में ज्वाइन किया है। ओके, इसमें New York, London, Paris, Tokyo, Dubai जैसे हैं देश। इस वैश्विक संघ की स्थापना 2012 में लंदन के संस्कृति और रचनात्मक उद्योगों के उप महापौर जस्टिन सिमंस ओबई द्वारा की गई थी। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है दोस्तों। प्राइम मिनिस्टर ने यूरिया गोल्ड लॉन्च किया, ये तो आप सब लोग जान गए हो, लेकिन यूरिया गोल्ड में जो लेपन है, जो कोटिंग है, वो किस केमिकल की की गई है, ये आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सल्फर की कोटिंग की गई है, याद रखिएगा। सल्फर और सीकर आप लोग अगर याद कर पाओ, राजस्थान के सीकर में इसका इनॉग्रेशन हुआ है और सल्फर, ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। अच्छा केमिकल नहीं है, अच्छा केमिकल नहीं है भैया, लेकिन जो है कोटिंग सल्फर की की जा रही है। हमने केमिस्ट्री में ही सल्फर का नाम पढ़ा है, केमिस्ट्री में हम जो भी पढ़ते हैं हम उसको केमिकल ही बोल देते हैं। हमारी जो है हमको माफ करिएगा, हमसे गलती हो जाती है, लेकिन हम लोग भैया कॉमर्स वाले लड़के हैं, हम लोग के लिए केमिस्ट्री का हर वर्ड हम लोग के लिए उसी रसायन में ही ले लेते हैं, हम लोग की जो है को माफ करिएगा। दोस्तों यहाँ पे अगर देखा जाएगा, Kerala university of fisheries and ocean studies ने मत्स्य पालन यानी कि फिशरीज का भारत का पहला इंक्यूबेशन सेंटर जो है ओपन किया है और नीति आयोग से इसके लिए दस करोड़, दस करोड़ रुपए भी मिले हैं। तो दोस्तों भारत का पहला फिशरीज का अटल इंक्यूबेशन सेंटर जो है वो Kerala university of fisheries and ocean studies में ओपन हुआ है, ये बात भी याद रखिएगा। ओके, क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। ओके वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए Kerala university of fisheries and ocean studies KUFOS, यहाँ मछलियां खूब दिख रही हैं। अब इनको भी अटल इंक्यूबेशन सेंटर में क्या करेंगे, इनको इनको भी पढ़ाएंगे लिखाएंगे क्या? नया जो नैनो यूरिया प्लांट है वो गांधी धाम में ओपन किया गया, कच्छ डिस्ट्रिक्ट में, जो भारत का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है। वैसे पहला नैनो यूरिया प्लांट जो लगा था इफ्को का वो कलोल गुजरात में लगा था, पिछले साल क्वेश्चन आया था। अगर नैनो यूरिया प्लांट की बात करें तो अभी अमरावती में लगा है शायद, महाराष्ट्र के।
और यूपी के फूलपुर और आंवला में भी नैनो यूरिया प्लांट इफ्को का लगाया गया है। ओके, क्लियर, चलिए बहुत बढ़िया। तो अगर कभी आपसे पूछ ले कि Kerala university of fisheries and ocean studies है कहां पे, एक स्टैटिक जीके का यह भी क्वेश्चन हो सकता है, तो ये कोच्चि में है, केरल में। कोच्चि में ही दोस्तों कोच्चि मेट्रो है जो कि आरबीआई की सीबीडीसी को एक्सेप्ट करने वाला पहला मेट्रो था। कोची में ही दोस्तों कोचीन शिपयार्ड ने आईएनएस विक्रांत बनाया था। वहीं पे दोस्तों कोचीन में ही अभी वाटर मेट्रो प्रोजेक्ट की शुरुआत शुरू की गई कोची में ही। वहीं पे दोस्तों नेवी का नया वाला झंडा का झंडे का भी इनॉग्रेशन किया गया था। बात समझ में आ रही है? ओके, चलिए दोस्तों अभी एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने उल्लास लॉन्च किया। क्या लॉन्च किया है? उल्लास लॉन्च किया। उल्लास का फुल फॉर्म आपके एग्जाम में आ सकता है, understanding life long for all in society, understanding life long learning. दो योजनाएं, योजनाओं के फुल फॉर्म, योजनाओं के उद्देश्य। कोई पोर्टल लॉन्च हो, कोई योजना लॉन्च हो, उसका पर्पस क्या है। जैसे अब आपसे पूछ लिया उल्लास का पर्पस क्या है, जैसे पिछली बार क्वेश्चन पूछा था कि कोई पोर्टल आया था, सारे लोन्स एक पोर्टल पे थे, जन जन करके कोई जन समृद्धि पोर्टल है, ऐसे कोई पोर्टल था, किस कि ये इसका उद्देश्य क्या है। तो जितनी भी लोन की योजना है, all the credit schemes of India and state government एक जगह पर कर दिया, वो था जन समर्थ पोर्टल। नाम भी देखिए याद आ गया। एक फ्लो फ्लो में जब आप किसी चीज के बारे में बोलते हो तो नाम भी याद आ जाता है, जन समर्थ पोर्टल। तो दोस्तों यहां पे अगर देखा जाए तो ये दीक्षा पोर्टल जो एनसीईआरटी का है उसके थ्रू जो है ये सर्व होगा, ये बात भी याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों एनसीईआरटी ने एक काम किया था, अभी मुझे याद है, मुगलों को हटा दिया था पूरे सिलेबस से। कौन से स्टेट ने अपनी एससीईआरटी, जैसे एनसीईआरटी है वैसे स्टेट की एससीईआरटी है, उसने वापस मुगलों को अपने सिलेबस में शामिल कर लिया है और उन चीजों को जिसे एनसीईआरटी ने हटा दिया था उसे जो है कर। तो जितने भी पोर्टल्स पढ़िए, योजनाएं पढ़िए, उनकी डेट पढ़िए कब आई और उनका उद्देश्य पढ़िए क्यों आई। पुरानी योजनाएं भी पढ़ डालिएगा, मैं आपको बता रहा हूं। ओके, चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त।
तो दोस्तों अच्छा चलो अब बताओ तुम लोग, मैं क्वेश्चन पूछ रहा हूं, देखते कितने लोग सही जवाब देते हैं। उल्लास पोर्टल का उद्देश्य क्या है? उल्लास जो भी लॉन्च हुआ उसका एम क्या है, बता दो। तो दोस्तों यहां पे I have space, I have space ये एक लास्ट पॉइंट डिलीवरी प्रोग्राम है दोस्तों जो अमेजॉन इंडिया ने लॉन्च किया है, ठीक है। श्रीनगर के प्रसिद्ध डल झील में अपना पहला फ्लोटिंग सेंटर खोला है और उस डिलीवरी प्रोग्राम का नाम रखा I have space, ठीक है। हाउस बोट सेलेक्ट टाउन के मालिक मुर्तजा खान काशी ऑनबोर्डिंग के हिस्से के में के रूप में ग्राहकों को उनके हाउस बोट के दरवाजे पर हर दिन पैकेज डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। सोचिए, तो हाउस बोट तक अब अमेजॉन जो है फूड डिलीवरी करेगा। दोस्तों अभी जो आरबीआई की थर्ड मॉनेटरी पॉलिसी मीटिंग हुई थी उसमें कोई भी चीज चेंज नहीं हुई थी, न तो जीडीपी ग्रोथ रेट 6.5% ही रहा प्रोजेक्शन, और रेपो रेट भी 6.5% ही रहा। जो चेंज हुआ है वो केवल इन्फ्लेशन चेंज हुआ है जो 5.4% प्रोजेक्ट किया गया है। ओके, इसके अलावा कोई भी चेंज नहीं हुआ। हाँ, इंक्रीमेंटल सीआरआर को दोस्तों कुछ दिन के लिए 12 अगस्त से जो है इसको 10% किया गया। अभी न्यूज आई है कि अब फिर 10 से 5% किया गया। इंक्रीमेंटल सीआरआर आज ही मैं पढ़ रहा था कि 10 से 5% किया गया। ओके, क्लियर है, बात समझ में आ रही है दोस्तों। अब वॉइस का यूज करके भी आप यूपीआई कर पाएंगे। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाली सुविधा दोस्तों शुरू की जा रही है, ये भी इस मीटिंग में कही गई बात है। और यूपीआई लाइट जो ऑफलाइन पेमेंट कर सकते हैं एनएफसी के थ्रू, एनएफसी का फुल फॉर्म बताओ, एनएफसी के थ्रू ही आपका चलेगा, एनएफसी के थ्रू ही आरबीआई की सीबीडीसी भी चलेगी और दोस्तों ये भी चलेगा। और दो सौ रुपए आप मैक्सिमम में पर ट्रांजेक्शन कर सकते थे, वो लिमिट बढ़ा के पांच सौ रुपए कर दी गई है, ठीक है। और वैलेट में दो हजार रुपए रख सकते हैं। एनएफसी के थ्रू दोस्तों ये ऑफलाइन पेमेंट्स वाले काम चलेंगे, वैलेट टू वैलेट, चाहे आरबीआई की सीबीडीसी हो और चाहे ये हो। आरबीआई की सीडी सीबीडीसी के बारे में कौन सारी बातें जानना चाहता है, किसको नहीं पता है, मुझे बताओ। कौन है जो आरबीआई की central bank digital currency e रुपए के बारे में जानना चाहता है, जिसको नहीं पता है? और जिनको पता है वो यहां पे लाइव चैट में लिख डालो, मैं आप ही लोग के स्टेटमेंट पढ़ दूंगा, ठीक है। और जो नहीं आप लोग लिखोगे वो मैं बता दूंगा। आईआरडीए ने दोस्तों एसबीआई लाइफ का हेड के रूप में चुना है अमित झिंगरन को, ठीक है। आईआरडीए जो कि इंश्योरेंस सेक्टर को रेगुलेट करती है, हैदराबाद में हेडक्वार्टर है, 1999 में आई थी दोस्तों आईआरडीए। देबाशीष पांडा इसके हेड हैं, देबाशीष पांडा हेड हैं।
1999 में एक्ट आई थी दोस्तों और सन 2000 में ये स्टेब्लिश हुई थी और 2001 में इसका जो हेडक्वार्टर है वो दिल्ली से दोस्तों, न्यू दिल्ली से हैदराबाद शिफ्ट हुआ था। इंश्योरेंस सेक्टर को ये रेगुलेट करता है, म्यूचुअल फंड और कैपिटल मार्केट को पीएफआरडीए रेगुलेट करता है, जिसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। 2003 में आई थी और दीपक मोहंती उसके हेड है। जो अटल पेंशन योजना हो, चाहे एनपीएस हो, ओपीएस हो, चाहे प्राइवेट कंपनी की पेंशन योजना हो, वो वही रेगुलेट करता है। इंश्योरेंस सेक्टर को यही रेगुलेट करेगा, म्यूचुअल फंड को सेबी ही रेगुलेट करेगा। तो ये वो संस्थाएं हैं, वो प्रोडक्ट है जो आरबीआई नहीं रेगुलेट करती है, लेकिन इन सभी को अगर एक सेक्टर में बोलना, आरबीआई बैंकों को रेगुलेट करती है, एनबीएफसी को करती है, मनी मार्केट करती है, इन गिल्ट एज मार्केट को करती है, इन सबको एक सेक्टर के रूप में बोलना हो तो बीएफएसआई सेक्टर बोला जाता है, बीएफएसआई सेक्टर बोला जाता है दोस्तों, ठीक है। तो किन लोगों को आरबीआई की सीबीडीसी के बारे में नहीं पता है? देखिए यहां पे मेरे बच्चे जो है कुछ बता रहे हैं, पहले वो सुन लीजिए। यूपीआई और सीबीडीसी एक ही ऐप पे इंटरऑपरेबल फैसिलिटी देने वाला भारत का पहला बैंक केनरा बैंक है, शिव कुमार ने बताया है, तालियां शिव कुमार के लिए। इसके बाद अमन भंडारी ने बताया है कि सर जब आरबीआई की सीबीडीसी लॉन्च हुई थी, आरबीआई की सीबीडीसी सर जब लॉन्च हुई थी, आरबीआई की सीबीडीसी जब लॉन्च हुई थी सर, तो पहले होलसेल वाली लॉन्च हुई थी, पहले होलसेल वाली लॉन्च हुई थी और ये लॉन्च हुई थी 1 नवंबर को, और फिर रिटेल वाली लॉन्च हुई थी, जो रिटेल वाली लॉन्च हुई थी वो 1 दिसंबर को लॉन्च हुई थी। और 1 दिसंबर में भी जो फर्स्ट फेज लॉन्च हुआ था, फर्स्ट फेज की जो लॉन्चिंग हुई थी उसमें 4 सिटीज थी और 4 बैंक्स थे, ठीक है, ओके। सीबीडीसी का फुल फॉर्म है central bank digital currency. Aman Bhandari ने बताया फर्स्ट फेज में आईडीएफसी था, एसबीआई था, यस बैंक था और एचडीएफसी था। बिल्कुल गलत जवाब, एचडीएफसी नहीं था। तो दोस्तों आपने बताया फर्स्ट फेज में एसबीआई था, सही, आईसीआईसीआई था, ये आपने शायद नहीं बताया। आईडीएफसी था सही, और दोस्तों यस बैंक था सही। तो फर्स्ट बैंक में एचडीएफसी नहीं था, नहीं था, नहीं था, नहीं था। कोमल कसौदर ने कहा सिटी बता दीजिए सर। सीबीडीसी का फुल फॉर्म समीना ने बताया, central bank digital currency, very good. CBDC में तेरह बैंक हो गए हैं, शिव कुमार ने बता दिया, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अमन भंडारी ने बताया फर्स्ट फेज में दिल्ली, बेंगलोर, भुवनेश्वर और मुंबई था। बिल्कुल सही जवाब है अमन भंडारी जी का कि फर्स्ट फेज में जो चार सिटीज थी वो कौन सी थी? दो तो बी नाम वाली, एक एम नाम वाली और एक एन डी दिल्ली। तो दिल्ली, मुंबई और बेंगलोर और भुवनेश्वर, ये याद रखिए। भुवनेश्वर ही आपको याद रखना होगा क्योंकि बेंगलोर तो आपको याद ही आजकल यही तो हाईटेक सिटी है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं। यार ये क्या अपने से भागने लगा। उसके बाद आप लोगों ने जो बताया है कि आरबीआई की सीबीडीसी एनएफसी पे काम करेगा, नियर फील्ड कम्युनिकेशन पर, वैलेट टू वैलेट होगा। अकाउंट से आपको कोई मतलब नहीं है, अकाउंट में पैसा चाहो तो डाल सकते हो, ले सकते हो, लेकिन आप वैलेट टू वैलेट करो, अकाउंट में जान डालने की पैसे को कोई जरूरत नहीं है। यूपीआई में अकाउंट से ही होता है, इसमें अकाउंट से नहीं होगा, ठीक है। समीना ने बताया है सेकेंड फेज में बैंक ऑफ बड़ौदा है, यूबीआई है, एचडीएफसी है, कोटक महिंद्रा बैंक है। बिल्कुल सही बात है। सेकेंड फेज में, सेकेंड फेज में कौन से बैंक्स हैं? सेकेंड फेज में कौन से बैंक्स थे? तो HDFC, Kotak Mahindra bank, bank of Baroda और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब तो बहुत सारे शहर आ गए, अब तो तेरह शहर हो गए। अमन भंडारी ने कहा होलसेल में सर एक और बैंक था जो कि आ, आ, इसमें नहीं है रिटेल में, तो बिल्कुल सही कहा आपने। होलसेल वाले में नाइन बैंक्स थे, और नाइन बैंक्स में ये आठ बैंक तो यही हैं, आठ बैंक तो यही हैं। नौवां बैंक जो कि एक विदेशी बैंक था वो रिटेल वाले में नहीं था, रिटेल वाले में नहीं था। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर। तो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आपको मिलेंगे आरबीआई की सीबीडीसी के बारे में, और भी पढ़ लीजिएगा, बहुत सारी चीजें अपडेट हो रही होंगी भाई। आर, जब तुमको पता चल रहा है कि कोई न्यूज इतनी इंपॉर्टेंट है और इतनी कॉमन है कि इस पे स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन मिलेगा, तो अब आपका कर्तव्य है कि आप इसके बारे में और जानकारी उपलब्ध करो जो Capsule में ना हो, जो टीचर के पास ना हो, और आके मुझे बताओ कि सर ये भी है, ये भी है। जैसे कि अभी समीना ने लिखा चंडीगढ़ पांचवां शहर, ये जानकारी मेरे पास नहीं है क्योंकि तेरह शहर हो गए, अपने पास जानकारी केवल आठ शहर की है। अभी वाराणसी में भी शुरू हो गया है, तो तेरह शहर हैं, धीरे धीरे अब हर शहर में शुरू हो गया है, कई बैंक्स ने शुरू कर दिए हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब जैसे कि मान लो कि आरबीआई सीबीडीसी सबसे पहले इसके थ्रू जो है पेमेंट लेना रिलायंस रिटेल ने शुरू किया, कोची मेट्रो ने शुरू किया, ठीक है, और भी बहुत सारी कुछ इंश्योरेंस कंपनियां जिससे के थ्रू प्रीमियम ले रही हैं, तो ये सब चीजें भी आप लोग पढ़ लीजिए। ठीक है, बात समझ में आ रही है। एसबीआई का नोटिफिकेशन आया है, आ गया नोटिफिकेशन। भाई सब तुम लोग नोटिफिकेशन कैसे लिख रहे हो यार तुम लोग, हाँ? तो चलिए दोस्तों, तो बिल्कुल यहाँ पे आप लोग ने बिल्कुल सही जवाब दिया है। आप लोग को मिलते हैं आठ रुपए बहत्तर पैसे। आरबीआई की सीबीडीसी का हम लोग ने पूरा पोस्टमार्टम कर लिया है। ओके, क्लियर है? ओके, चलिए सेकंड फेज में नाइन सिटीज थी, ये भी याद रखिएगा। अब तो खैर तेरह सिटीज हो गई हैं, सेकंड फेज में नाइन सिटीज थी, ऐसा ही था ना? हाँ हाँ, तो हो गई ना तेरह सिटी, चार ये हो गई और नौ ये हो गई, तो तेरह सिटीज तो हो गई, नौ चार तेरह, सही तो है। फर्स्ट फेज में फोर सिटीज थी, सेकंड फेज में नाइन सिटीज है, तो टोटल थर्टीन सिटीज हो गई। अब ये नाइन सिटीज का पता लगा लो। सर अप्रेंटिस का आया है अभी, सर अप्रेंटिस का भी दे दिया इसी में, चलो अच्छा है, उसमें जीए, उसमें जीए प्री में ही मिलता है, हमारे लिए तो अच्छा है।
दोस्तों कुछ रिसेंट की एक्सरसाइज की बात करें तो मल्टी मालाबार एक्सरसाइज जो क्वाड देशों के बीच में होता है वो सिडनी ऑस्ट्रेलिया में पहली बार ऑस्ट्रेलिया में हो रहा है। फॉल्कन एक्सरसाइज दोस्तों जो चाइना यूएई के बीच में वो चाइना में हुआ है। नोमेडिक एलिफेंट इंडिया मंगोलिया के बीच में मंगोलिया की उलान बाटर में हुआ है। इंडिया अमेरिका के बीच में सॉल्वेक्स एक्सरसाइज कोची में हुआ है। जापान इंडिया की नेवी एक्सरसाइज जीमेक्स वो विशाखापट्टनम में हुई, ईस्टर्न नेवल कमांड में। ठीक है, बात समझ में आ रही है? इसमें तो सौ ही वैकेंसी थी ना, सुनते हैं तेरह प्लस एक है। अच्छा, तो उन तेरहों का नाम भी तो बताओ तुम लोग, सर्च करके अभी तक आए नहीं। खैर दोस्तों, इंदिरा गांधी स्मार्टफोन योजना किस राज्य की योजना है? तो ये जो है अशोक गहलोत सरकार की योजना है, अशोक गहलोत सरकार की योजना है। दोस्तों बिहार म्यूजियम का जो है यहाँ पे आर्ट वाला प्रोग्राम हुआ है, एग्जीबिशन हुआ है जी ट्वेंटी के पार्ट के रूप में वसुधैव कुटुंबकम। ठीक है, बिहार म्यूजियम नेहरू पथ पटना में हुआ है, ये बात याद रखिएगा। सात अगस्त से इकतीस दिसंबर तक चलेगा। तो ये आर्ट वाला दोस्तों कार्यक्रम कहाँ पे है? बिहार म्यूजियम संग्रहालय में बनाया गया है, ये बात याद रखिएगा। ओके, योगा फॉर वसुधैव कुटुंबकम ये इसकी थीम है, लेकिन इंग्लिश में थीम है one earth one family one future. ठीक है, ये बात याद रखिएगा, क्योंकि यूनाइटेड नेशन की आधिकारिक भाषा नहीं है वसुधैव कुटुंबकम यानी हिंदी संस्कृत, इसलिए one earth one family one future ही थीम होगी। अगर दोनों ऑप्शन दे दे तो वसुधैव कुटुंबकम नहीं टिक करोगे, ठीक है, तो one earth one family one future ही करोगे। इसका चाइना ने विरोध किया है वसुधैव कुटुंबकम का, ठीक है, कि ये ऑफिशियल नहीं है यूनाइटेड नेशन की लैंग्वेज। ओके, जी ट्वेंटी दोस्तों 26 सितंबर 1999 को आई थी। 19 देश इसके मेंबर हैं, 9 कंट्रीज अलग से बुलाई गई हैं। बीसवां देश दो है दोस्तों वो है यूरोपियन यूनियन, जो ब्रुसेल्स बेल्जियम हेडक्वार्टर है, जहां नाटो का हेडक्वार्टर है। जी ट्वेंटी पिछले साल इंडोनेशिया में, इस साल इंडिया में, अगले साल ब्राजील में होगी। एक दिसंबर से 30 नवंबर तक प्रेसिडेंसी रहती है किसी देश के पास। 2008 में पहली समिट अमेरिका में हुई थी। जी ट्वेंटी के शेरपा अमिताभ कांत है, कोऑर्डिनेटर हर्षवर्धन सिंगला है। बिजनेस ट्वेंटी के हेड हैं एन चंद्रशेखरन जो टाटा सन्स के हेड हैं। महाराष्ट्र की इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के भी हेड और फ्रांस में सर्वोच्च नागरिक सम्मान भी पाए हैं। उसके बाद मोदी जी भी पाए हैं। बिहार की कैपिटल पटना है, नीतीश कुमार यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर यहाँ के राज्यपाल हैं। एथेनॉल पॉलिसी वाला पहला राज्य, पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे ज्यादा है। जनगणना 2011 पढ़ के जाना।
जनगणना 2011 से दो क्वेश्चंस आए थे और मैंने जो पढ़ाया जनगणना वो तो जरूर पढ़ के जाना, स्टैटिक जीके वाली प्लेलिस्ट में भी पढ़ाया, अभी भी पढ़ाया है, ठीक है, ओके, क्लियर है दोस्तों। गुयाना के राष्ट्रपति इरफान अली, गुयाना के राष्ट्रपति इरफान अली दोस्तों इस बार इंदौर में जब Indian diaspora day, NRI day मनाया गया था 9 जनवरी को, तो ये चीफ गेस्ट थे। और सूरीनाम के राष्ट्रपति Chandrika Prasad Santokhi guest of honour थे। सूरीनाम जो है दक्षिण अमेरिकी देश है जिसने अभी द्रौपदी मुर्मू जी को सर्वोच्च नागरिक सम्मान भी दिया है, ठीक है दोस्तों। इन्हें हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने डॉर्नियर विमान दिया है, यहां पे ये फोटो दिख रही है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने डॉर्नियर विमान दिया है, देते हुए फोटो यहां पे दिख रही है। ओके, बात समझ में आ रही है? चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। गुयाना की जो कैपिटल है जॉर्ज टाउन है। Guyanese dollar, prime minister Mark Phillips, president Mohammad Irfaan Ali भारतीय मूल के हैं, इंडियन ओरिजिन के हैं। दोस्तों आज मैंने पढ़ाया अमेरिकी राज्य एक है जॉर्जिया, जिसने कुछ दिन पहले हिंदू फोबिया के खिलाफ जो है कानून लाया था, वो पूरा अक्टूबर महीना हिंदू हेरिटेज मंथ मनाने जा रहा है। आज ही मैंने सुबह साढ़े छह बजे बहुत अच्छी अच्छी न्यूज मैंने पढ़ाई है, है कि नहीं? मजा आ रहा था कि नहीं तुम लोग को? Very good, very good, very good. दो डॉर्नियर विमान हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने पिछले साल श्रीलंका को भी दिए थे, ये बात भी याद रखिएगा। दोस्तों बंधन बैंक जो कि नॉर्थ ईस्ट का सबसे बड़ा बैंक है, इसने दोस्तों उड़ीसा के टूरिज्म को डेवलप करने के लिए दोस्तों यहां पर पार्टनरशिप करी है उड़ीसा सरकार के साथ। टूरिस्टों को कार्ड पेमेंट मिल जाए इसके लिए पीओएस मशीन प्रोवाइड करा रही है ये बैंक, पुरी में, भुवनेश्वर में, कोणार्क में, चिल्का में, गोपालपुर में। दोस्तों पुरी से याद आया, पुरी को 3000 करोड़ रुपए मिले थे अबाढ़ा स्कीम में। अबाढ़ा जो है स्कीम में 1000 करोड़ रुपए और मिले। इसे यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज सिटी के रूप में डेवलप किया जा रहा है। यूनेस्को से याद आया कि इकतालीसवां वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनने जा रहा है शांति निकेतन। शांति निकेतन जिसे कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने बनाया था। गुरु रविन्द्रनाथ टैगोर की विश्व भारती यूनिवर्सिटी भी वहां पर है, जो इंडिया की लॉन्गेस्ट ओल्डेस्ट लिविंग यूनिवर्सिटी है। ये दोनों बात याद रखिएगा, ठीक है। पुरी के अबौधा क्या है दोस्तों? जगन्नाथ मंदिर जो रथ यात्रा मेला लगता है, जगन्नाथ मंदिर के महाप्रसाद को अबौधा कहते हैं। अबाधा का फुल फॉर्म भी है, अबाधा लिखते हैं लेकिन अबौधा पढ़ते हैं इसको, ठीक है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब दोस्तों उड़ीसा में आप देखो तो चिल्का झील एशिया की सबसे बड़ी ब्लैकिश वाटर लेगून है। कोणार्क सूर्य मंदिर के लिए फेमस है। भुवनेश्वर तो इनकी कैपिटल ही है। भुवनेश्वर आपकी आरबीआई की सीबीडीसी।
नवीन पटनायक जी के नाम से दोस्तों एयरपोर्ट, नवीन पटनायक जी के सॉरी पिताजी बीजू पटनायक जी के नाम से। नवीन पटनायक जी 23 साल से मुख्यमंत्री हैं और अभी उन्होंने ज्योति बसु का रिकॉर्ड तोड़ दिया, सेकंड नंबर पे आके बैठ गए। अब इनसे आगे केवल सिक्किम के मुख्यमंत्री पवन चामलिंग है 24 साल, ये भी तोड़ देंगे उसको भी, ठीक है। बंधन बैंक दोस्तों जिस जो 2001 में आई थी, चंद्रशेखर घोष फाउंडर हैं, कोलकाता हेडक्वार्टर है, चंद्रशेखर घोष सीएमडी है, अनूप कुमार सिन्हा चेयरपर्सन है। और दोस्तों सौरभ गांगुली, सौरभ गांगुली इसके जो है ब्रांड एम्बेसडर हैं। कुछ ऐसे करके भी है, जहां बंधन वहां विश्वास, ऐसे करके कुछ है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। ओके, अबोधा का फुल फॉर्म भी आ गया यहाँ पे, augmentation of basic amenities, development of heritage, very good, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। चंद्रशेखर घोष से याद आया दोस्तों, चंद्रशेखर बोस को और एम एम किरवनी को ऑस्कर अवार्ड मिला है तेलुगु सॉन्ग नाटू नाटू गाने के लिए। दोस्तों ये जो है ना कि ऑस्कर अवार्ड जो है इसके पहले जय हो गाने को मिला था, उसमें भी लिरिसिस्ट और म्यूजिक डायरेक्टर को मिला था। म्यूजिक डायरेक्टर थे ए आर रहमान और लिरिसिस्ट थे गुलजार। अब आप कहोगे सर ये सब क्यों पढ़ाते हैं? सर ये इसलिए पढ़ाते हैं क्योंकि एग्जामिनर ये जानना चाहता है कि आपको ये पता है नाटू नाटू गाना, एम एम किरवनी, चंद्रशेखर घोष, चंद्रशेखर घोष लिरिसिस्ट और एम एम किरवनी म्यूजिक डायरेक्टर। आप बताइए क्या इसके पहले जिसको मिला है, किसको मिला है, उसमें लिरिसिस्ट कौन था? ऐसे क्वेश्चंस वो पूछता है। जैसे आपको बताया कि न्यू वाली पार्लियामेंट टाटा प्रोजेक्ट बना रही है, बिमल पटेल उसके जो है कि मेन आर्किटेक्चर है, वास्तुकार है पूरे सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के, न्यू पार्लियामेंट के। 888 लोग लोकसभा में बैठेंगे, राज्यसभा में तीन सौ चौरासी लोग बैठ सकते हैं, बारह सौ बहत्तर लोग ज्वाइंट सेशन में बैठ सकते हैं। आप बताइए पुरानी वाली पार्लियामेंट का आर्किटेक्ट कौन था? ये क्वेश्चन आया था कि नहीं आया था पिछले साल बैंक में? तो आप जिस चीज को आप सोचते हो कि ये तो बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज हमने पढ़ लिया, वो भाई साहब वो चीज तो दे देता है क्वेश्चन में। आप पूछता है पुराना कुछ इतिहास जानते हो इसका तो बताओ। तो अब आपको बताना पड़ता। मैंने पढ़ाया था अपने बच्चों को कि पुरानी वाली पार्लियामेंट 1921 में बननी शुरू हुई थी, 1927 में बन के तैयार हुई, और पुरानी वाली पार्लियामेंट को एडवर्ड लुटियंस और उनके जूनियर हार्वर्ड बेकर ने बनाया था। ये वाली दिसंबर 2020 में बननी शुरू हुई और आपकी 28 मई 2023 को बनके तैयार हो गई, ढाई साल में, 28 मई को वीर सावरकर के बर्थडे पर।
क्वेश्चंस ऐसे ही पूछे जाते हैं, ठीक है। अभिजीत बनर्जी का बर्थ प्लेस पूछा था, जब आपको पता था कि 2019 में अभिजीत बनर्जी को इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज मिला, तो आपको पता है कि यार पूछेगा ही, तो बताओ क्यों मिला। अभी इसी साल इकोनॉमिक्स का नोबेल प्राइज मिला था फेडरल बैंक के हेड बर्नेंके साहब को, क्यों मिला था ये पूछा था। तो जब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होता है तो वो कुछ भी पूछ लेता है। जब enhance access and service excellence वाला अवार्ड सेरेमनी हुआ था, निर्मला सीतारमन के भाषण से निकाल के क्वेश्चन पूछ लिया था कि बताओ पिछले दो साल में कितने बैंक मर्ज हुए, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया था कि तेरह बैंक मर्ज होकर के छह बैंक बच गए, ऐसे क्वेश्चन पूछ लिया था, ठीक है। तो याद रखिए कि आईपीएल अगर फॉरेन में हुआ तो विदेश में हुआ तो पिछला वाला फॉरेन में कब हुआ था, ऐसे क्वेश्चन पूछ लेता। आईपीएल के ये विजेता थे, पहले आईपीएल किस साल हुआ था, उसका विजेता कौन था, उसका कैप्टन कौन था, ऐसी स्टैटिक जीके आपसे पूछ लिया जाता है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? तो भैया याद रखेंगे चंद्रशेखर। तो जो चीज मुझे याद आ जाती है किसी चीज से वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इसीलिए कहा जाता है Piyush sir जो लिख के लाते हैं वो तो आता है, जो एक्स्ट्रा बताते हैं वो डेफिनेटली आता है, क्योंकि वो उनके अनुभव के आधार पे, उनकी एग्जाम एनालिसिस के आधार पे कि ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। क्योंकि तुम तो मैथ इंग्लिश रीजनिंग में चले जाते हो, बिजी हो जाते हो, मैं तो सालों भर जीए में ही मोड में रहता हूं। तो मेरे अनुभव का फायदा उठा लो, नोट कर लो। नोट कमाना है तो नोट करना पड़ेगा, क्योंकि लिखना बंद तो सीखना बंद, और सीखना बंद तो जीतना बंद। जिसने लिखना बंद किया उसने सीखना बंद कर दिया और उसने जीतना बंद कर दिया। क्योंकि जब जब आप लिखते नहीं हो तो सत्यनारायण भगवान की कथा सुनते हो, और सत्यनारायण भगवान की कथा भी नहीं चल रही है, ये भूल जाओगे, पिक्चर नहीं चल रहा है, भूल जाओगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए, तो बहुत अच्छा, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों यहां पर देखा जाए तो स्विगी के साथ एचडीएफसी बैंक का टाई अप हुआ है। अब बाकी चीजें आप कहोगे सर क्यों नहीं पढ़ा रहे, क्योंकि बाकी चीजें सर पढ़ा चुके हैं। अभी फेडरल बैंक का पोस्टमार्टम कल रात को ही किया है, या आज आज आ, कल वाले आ, में किया था। फेडरल बैंक का पूरा जो है पोस्टमार्टम किया था मैंने। फोन पे ने लॉन्च किया है दोस्तों इंडिया का first health insurance platform. PhonePe ने दो लाख दोस्तों यूपीआई को क्रेडिट कार्ड से अटैच करने वाली पहली कंपनी बनी थी। यूपीआई को भी तो अब क्रेडिट कार्ड से अटैच किया जा रहा है, है कि नहीं? सिंप्लीफाई दोस्तों, जिसने वर्ल्ड का first generative AI tools launch किया है इंश्योरेंस के लिए। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया।
दोस्तों यूको बैंक भारत का पहला बैंक था जिसने रशिया के गैसप्रॉम बैंक के साथ टाई अप किया था। रशिया के गैसप्रॉम बैंक के साथ टाई अप किया था क्योंकि रुपीस का इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट रशिया के साथ, श्रीलंका के साथ सबसे पहले हुआ था, फिर अब बीसों देश के साथ हो गया, अभी यूएई के साथ भी हुआ है रिसेंट में। तो ये पहला है दोस्तों, याद रखिएगा आरबीआई की फेमा एक्ट के तहत ये पावर मिलती है आरबीआई को, इंटरनेशनल ट्रेड सेटलमेंट अब आप डॉलर की जगह रुपीस में भी कर सकते हैं। इसके लिए इंडिया में वॉस्ट्रो अकाउंट खोलना होगा। तो बहुत सारे रशियन बैंक्स के बारे में पिछले साल पूछा गया था कि गैसप्रॉम बैंक कहाँ का बैंक है, पीटर्स बैंक बैंक कहाँ का बैंक है, है ना, ऐसे बहुत सारे बैंक्स पूछे गए। अभी पिछले साल कुछ बैंक्स डूबे भी हैं, जैसे अमेरिका का सिग्नेचर बैंक डूबा है, सिलिकॉन वैली बैंक डूबा है, तो ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। यूबीएस बैंक कहाँ का बैंक है, स्विट्जरलैंड का, ऐसे बैंक्स आ सकते हैं। क्रेडिट सुइस बैंक जो है वो कहाँ का बैंक है, स्विट्जरलैंड का। जो भी इंटरनेशनल न्यूज में जो बैंक्स रहे हैं, First Citizen Bank, First Republic Bank, ये सब अमेरिका के बैंक रहे हैं, तो ये सब डूबने वाली हिस्ट्री जो है दोस्तों, इन सबको आप लोग को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। पिछले साल क्वेश्चन आया था, बहुत ज्यादा क्वेश्चन आए थे, हर पेपर में इससे क्वेश्चन आया था। इस रशिया वाली वॉस्ट्रो अकाउंट वाली से आया था। वॉस्ट्रो अकाउंट खोलेंगी अगर रशियन बैंक यहां खोलेंगी, अगर इंडियन बैंक खोलेगी दोस्तों किसी दूसरे देश में, किसी दूसरे करेंसी में, उसे नॉस्ट्रो अकाउंट कहा जाएगा। बात समझ में आ रही है? क्लियर बात समझ में आ रही है? लिखते जा रहे हो कि नहीं तुम लोग मेरी बातों को? मेरी बातें बड़े हल्के में होती है, छोटे में होती है, लेकिन वो एग्जाम में जब आती है बहुत गंभीर बन जाती है, है ना, याद रखिएगा, ओके। और ये भी बताऊं, अगर मान लो कोई चीज मैंने मान लो एक वर्ड के रूप में बता दी कि हो सकता है तुमको पता हो, तो ना पता हो तो पूछ लो, सर मुझे ये नहीं पता, मुझे बताइए, क्योंकि मैं यहां बैठा हूं तुम्हारे आगे Piyush sir, जो कि आप लोगों को बैंकिंग का पोस्टमार्टम करके गेम चेंजर बैच में दिया हूं। पचास लेक्चर मैंने गेम चेंजर बैच में पढ़ाए हैं, कितने लोगों ने अभी तक नहीं पढ़ाया। फ्री में वो क्लास अवेलेबल है यूट्यूब पे, पचास लेक्चर। कहीं जाके प्रो और सेवन पॉइंट जीरो, एट पॉइंट जीरो खरीदोगे तो आठ आठ हजार रुपए देने पड़ेंगे तुमको, समझ रहे हो। लेकिन कहा जाता है कि पैसे जरूर लेने चाहिए शिष्य से, वरना वो उसकी कीमत नहीं समझता। तो मैं इसलिए फ्री में नहीं देता हूं कि तुम्हें जो उसकी कीमत ना समझ में आए। मैं फ्री में देता हूं तो तुम इसको फ्री में मत लिया करो, तुम इसको शेयर किया करो, कम से कम दो चार दस बच्चों को भेजो, ताकि जो है तुमको जो है ये लगे कि हाँ हमने भी सर को कुछ गुरु दक्षिणा दे के पढ़ा है, ऐसे फ्री में नहीं पढ़ रहे हैं, सर को कुछ दिया है हमने, सर को हमने दस सब्सक्राइबर दिए हैं, सर के चैनल को आगे बढ़ा रहे हैं, सर को आगे बढ़ा रहे हैं, यही गुरु दक्षिणा है बस मेरी तुम्हारी, ठीक है। बात समझ में आ रही है? अच्छा, प्रो एट पॉइंट जीरो चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे में अरे 14,999 में भी इतना डिटेल में कोई नहीं पढ़ा पाएगा, मैं बता रहा हूँ। वो लोग भी मेरे ही बैचेस देख करके पढ़ाते हैं। है जितने जो है कि लोग, आप लोग जो है कि होनहार देख रहे हैं ना, सब हमारे ही बैचों को कॉपी कर करके अपना बैच में ऐड कर लेते हैं पॉइंट्स, समझे? और इतना डिटेल में वो पढ़ाएंगे ही नहीं, उनके पास टाइम ही नहीं है, उनको फिर 9.0 लॉन्च करना है, वो कहाँ से इतना डिटेल में पढ़ाएंगे? अगर मान लो वो डिटेल में मैंने केवल मॉनेटरी पॉलिसी 5 क्लास में पढ़ाई है, मैंने सीआरआर 1 घंटे में पढ़ाया है, वो जो इंक्रीमेंटल सीआरआर वाली न्यूज देख रहे हो तुम, एक एक चीज का पोस्टमार्टम किया, what is fortnight, what is NDTL, what is net, what is demand liabilities, what is time liabilities, एक एक चीज का पोस्टमार्टम किया है। मेरे बच्चा गया इंटरव्यू में, जब इंटरव्यूअर को बताने लगा सीआरआर के बारे में, इंटरव्यूअर खड़ा हो गया, भाई साहब इतनी डिटेल नॉलेज तुमको कैसी है? एनडीटीएल तो लोग यही पढ़ा के निकल जाते हैं, जितना पैसा आया गया बैलेंस हुआ वही हो गया एनडीटीएल। एनडीटीएल का इतना एग्जैक्ट कहां से तुमने बता दिया? अच्छा टीचर भी देखो कैसे बताता है, ये नहीं बोलता कि क्लोजिंग बैलेंस जो है वो तुम्हारा एनडीटीएल, बोलता है जितना पैसा दिन भर में गया, जितना पैसा आया उसको उसमें से माइनस कर दो, वो एनडीटीएल। भाई इतना घुमा क्यों रहे हो, जो तुम बता रहे हो क्लोजिंग बैलेंस है, एनडीटीएल नहीं है। <laughs> चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। वो इज वैभव तनेजा। तनेजा, वैभव तनेजा जो है दोस्तों वो आपके अमेरिका की जो एलॉन मस्क की टेस्ला कंपनी है उसके भारतीय मूल के दोस्तों कंपनी के नए सीएफओ बन गए हैं। टेस्ला कंपनी इंडिया में आने वाली है, मोदी जी और एलॉन मस्क के बीच में बात भी हुई है। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ओके चलिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार। तो भैया अब इंडियन लोगों को भी इसमें बहुत वो है, और बड़ा राइट विंग के आदमी हैं आपके एलॉन मस्क। एलॉन मस्क ने अभी ट्विटर का नाम एक्स कर दिया है और उसकी हेड लिंडा को बना दिया, अपना ही जगह लिंडा को हेड बना दिया। ये बात भी याद रखिएगा। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। टेस्ला के सीएफओ वैभव तनेजा, अमेरिका की एफबीआई में स्पेशल एजेंट बनी है सोहिनी सिन्हा, ठीक है, ये भी याद रखिए। अमेरिका के प्रेसिडेंट की एक्सपोर्ट काउंसिल की हेड बनी है शमीना सिंह। अमेरिका की फाइनेंस एजेंसी की डिप्टी सीईओ बनी है निशा बिस्वाल और हार्वर्ड की vice president for finance and CFO बनी है रितु कालरा। आज मैंने सुबह सुबह आपको पढ़ाया था कि गीतिका श्रीवास्तव कुछ बनी है। गीतिका श्रीवास्तव क्या बनी है फटाफट बताओ तो देखें कितने लोग यहाँ पे सही जवाब देते हैं, फटाफट बताना दोस्तों।
दोस्तों मैं आप लोगों को वीडियो सेक्शन में आप जाओगे, जितने बच्चों के सिलेक्शन हुए हैं उनके मैंने वीडियोस बना बना के आपको दिए हैं, वो जरूर देखना कि वो उन्होंने क्या क्या टिप्स दिए हैं आपको। सक्सेस स्टोरी वाले वीडियो में चले आ रहे, प्लेलिस्ट में चले जाना, उन्होंने जो इंपॉर्टेंट टिप्स दिए हैं जीए के लिए उसे जरूर फॉलो करना। जो ज़्यादा ज़्यादा वीडियो नहीं, दो दो तीन तीन मिनट के वीडियो मैंने बनवाए हैं बच्चों से, आप देखिएगा जरूर उनके। और बहुत सारे कमेंट्स भी उन्होंने किए हैं, उन कमेंट्स को भी पढ़िएगा आप, ठीक है। व्हाट्सएप पे उन्होंने भेजे, वो जरूर पढ़िएगा। बच्चों ने जो सफल लोग होते हैं ना उनके टिप्स लिया करो, ठीक है। तमिलनाडु को दोस्तों बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट अवार्ड मिला है कैडेवर ऑर्गन डोनेशन में, ये भी बात याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए, ऑर्गन डोनेशन में दोस्तों तमिलनाडु ने क्या किया है, टॉप किया है। 17,500 लोगों ने 6,247 मानव जीवन बचाने के लिए अपने अंग दान किए हैं, जिसमें 786 हृदय, 801 फेफड़े, अच्छा इंग्लिश में पढ़ते हैं यार, है ना, तो 786 hearts, 801 lungs, 1565 livers, 3046 kidney, 76 37 pancreas, totally benefiting 6247 recipient so far. अच्छा, इसमें भी बड़ी मैं एक बहुत अलग चीज बताता हूँ, तुम लोग भी सुनोगे तो तुम लोग कहोगे सर इस तरफ तो मेरा ध्यान ही नहीं गया कभी। देखो, इस्लाम में जो है कभी अंगदान नहीं करते, क्योंकि इस्लाम में क्या होता है कि वो पोस्टमार्टम भी नहीं कराना चाहते। उनको ये है कि हमको कब्र में जाना है सही सलामत पूरा, और हमारा फैसला कयामत के दिन होगा, तो हमारी जो है बॉडी एकदम उसी तरीके से रहनी चाहिए। अब अंगदान करता कौन है? हिंदू। हिंदू अंगदान करते हैं, और पूरी इस्लामिक कंट्रीज के जो आ, बीमार लोग हैं वो आते हैं इंडिया में और मुंह मांगी कीमत पे ऑर्गन खरीद करके अपने जान बचाते हैं। तो सबसे ज्यादा मुसलमान ही इंडिया आकर के ये ऑर्गन डोनेशन का फायदा उठाते हैं। ऑर्गन डोनेशन करते नहीं है, लेकिन ये जितने इस्लामिक कंट्रीज वाले हैं वो इंडिया का फायदा उठाते हैं कि ये ऑर्गन डोनेशन लेकर के जाते हैं और अपनी जान बचाते हैं। तो ये दोस्तों जो है होता है। तो तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई है, M K Stalin chief minister, R N Ravi जो है यहाँ के गवर्नर है। तभी तमिलनाडु दोस्तों जो है वो डोमेस्टिक टूरिस्टों को अट्रैक्ट करने में भी नंबर वन पे रहा है, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स के एक्सपोर्ट में भी दोस्तों क्या रहा है, नंबर वन पे रहा है, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा, याद रहेगा।
ओके, चलिए, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। मालाबार एक्सरसाइज के बारे में तो हम लोग ने पढ़ ही लिया कि ये थर्टी फर्स्ट एडिशन है शिव कुमार, याद रखना ट्वेंटी सेवेंथ नहीं है, तुमने अभी कुछ देर पहले ट्वेंटी सेवेंथ लिखा था, ठीक है। ओके दोस्तों, एक women locating radar, weapon locating radar, हथियार को खोजने वाला रडार है स्वाति। स्वाति मार्केट बोरोविंग में तो तीन आ, साल से टॉप किया है। ओके, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए तो दोस्तों जो है यहाँ पे इंडियन आर्मी ने ये स्वाति को जो है लॉन्च किया है, ठीक है। स्वाति को दोस्तों बनाया किसने? भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड बेंगलुरु ने बनाया है, ये बात भी याद रखिएगा। ओके, क्लियर है। चलिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। ओके, भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड जो है, बेल जो है, इसके हेड हैं भानु प्रताप श्रीवास्तव और बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है। कहां पे है? बेंगलुरु में इसका हेडक्वार्टर है, जहां पे आईएसओ का हेडक्वार्टर है। दोस्तों स्वदेशी लोगों का जो दिन है वो किस दिन मनाया जाता है? 9 अगस्त को मनाया जाता है। 9 अगस्त को ही आपकी क्विट इंडिया मूवमेंट भी मनाया जाता है। 8 अगस्त को अगस्त क्रांति मनाया जाता है। 7 अगस्त को स्वदेशी आंदोलन मनाया जाता है। 7 अगस्त को जेवलिन जेवलिन थ्रो डे भी मनाया जाता है और आपका हथकरघा दिवस हैंडलूम डे भी मनाया जाता है। जिस दिन अभी एनआईएफटी दिल्ली में मोदी जी ने कोई हस्तशिल्प की रिपोजिटरी भी लॉन्च करी थी। 9 अगस्त को नागासाकी डे मनाते हैं और 6 अगस्त को हिरोशिमा डे मनाते हैं। हिरोशिमा में जी सेवन समिट हुआ था, जहां महात्मा गांधी जी ने अरे महात्मा गांधी जी की मूर्ति का अनावरण मोदी जी ने इस बार किया था। उसके बाद वो वहां से चले गए थे ऑस्ट्रेलिया, सिडनी में, जहां पे हैरिस पार्क का नाम लिटिल इंडिया रख दिया गया, जहां ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथोनी एल्बोनिस ने कहा मोदी इज द बॉस. उसके बाद वो चले गए फिपिक समिट में पापुआ न्यू गिनी, जहां पापुआ न्यू गिनी के पीएम जेम्स मरापे ने उन्हें पैर छू के रात में गार्ड ऑफ ऑनर दिया। पहली बार किसी देश के साथ ऐसा किया उन्होंने। और फिपिक समिट का आयोजन हुआ, पापुआ न्यू गिनी ने सम्मान दिया, फिजी ने भी सम्मान दिया। इस बार का वर्ल्ड हिंदी समिट भी फिजी में ही हुआ है। फिजी की कैपिटल है सुवा। पापुआ न्यू गिनी और फिजी के अलावा पलाऊ देश ने भी उन्हें अपना ई व्हीकल दिया। ये तीनों चीज पापुआ न्यू गिनी में ही मिला उन्हें। और ये छह दिन की यात्रा थी तीन देशों की एक साथ, ठीक है।
दोस्तों इलेक्शन कमिश्नर, चुनाव आयुक्त और चीफ इलेक्शन कमिश्नर, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है, उसके अंडर में दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं। इनकी अपॉइंटमेंट के लिए जो पैनल होता है उसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी होता है। पचासवां चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया वो है आपके डी वाई चंद्रचूड़। यहां पे दोस्तों सीईसी और ईसी, यहां पे याद रखिएगा कि ये दोस्तों जो है इनकी नियुक्ति में अब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को ही हटा दिया गया है। इनकी नियुक्ति में एक पैनल होता था जिसमें कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी रहता था, उसको हटा दिया गया है। ये भी एक, एक, एक बहुत बड़ी न्यूज है जिसे आप लोग याद रखेंगे। ओके, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों तीन तीन एक्ट चेंज हुए हैं। इंडियन पीनल कोड 1860 जिसका नाम भारतीय न्याय संहिता हो गया है, सीआरपीसी एक्ट 1892 जिसका नाम भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता हो गया है, और इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 जिसका नाम भारतीय साक्ष्य एक्ट हो गया है दोस्तों। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों दो राज्यसभा के सदस्यों को जो आम आदमी पार्टी के थे, इन दोनों को अलग अलग केस में दोस्तों निलंबित कर दिया गया है जगदीप धनखड़ जी के द्वारा, क्योंकि जो उपराष्ट्रपति होता है भारत का वही राज्यसभा का अध्यक्ष होता है। दोस्तों तो Jagdeep Dhankhar ji fourteenth vice president of India, fifteenth president of India है द्रौपदी मुर्मू जी, जो संथाल जनजाति से आई हैं, जिन्हें सूरीनाम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान मिला है। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर? ओके दोस्तों ओमकारेश्वर डैम जो कि मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर है, वहां एनटीपीसी ने अभी 80 मेगावाट का फ्लोटिंग सोलर प्रोजेक्ट बनाया है। यहाँ धीरे धीरे 600 दोस्तों जो है गीगावाट कर दिया जाएगा, इसको 600 मेगावाट कर दिया जाएगा, तो ये बहुत बड़ा जो है एक फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट बनेगा। लेकिन अभी तो तेलंगाना का रामागुंडम ही भारत का सबसे बड़ा solar floating solar power plant है, तैरता हुआ। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए, हमारे देश के प्रधानमंत्री भी फिफ्टींथ नंबर के हैं, राष्ट्रपति भी फिफ्टींथ नंबर की हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया पचासवें नंबर के हैं और चौदहवें नंबर पे हमारे वाइस प्रेसिडेंट है, पच्चीसवें नंबर के हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं, चौबीसवें उर्जित पटेल थे जो कि आजकल एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के वाइस प्रेसिडेंट है, और तेईसवें थे रघुराम राजन जिन्हें कि central banker of the year का अवार्ड मिल चुका है 2015 में, और वो आई आईएमएफ के दोस्तों चीफ इकोनॉमिस्ट भी रह चुके हैं। आईएमएफ के चीफ इकोनॉमिस्ट गीता गोपीनाथ उनके बाद सेकंड इंडियन है जो आईएमएफ की हॉल ऑफ फेम पे फीचर्ड हुई हैं।
रघुराम राजन जी की बात छोड़ दें तो गीता गोपीनाथ तो चीफ इकोनॉमिस्ट से भी ऊपर चली गई हैं, आईएमएफ की पहली डिप्टी एमडी बन गई हैं, उनके लिए एक पोस्ट ही बना दी गई deputy MD. ISRO tenth position पे है एस सोमनाथन जी, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। चौबीसवें चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है हमारे देश के? दोस्तों एफआईएसयू जो है वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम हुआ है, उसमें हम लोगों ने इस बार 26 मेडल जीते हैं। दोस्तों जब से आजादी से लेके अभी तक में हमने टोटल 18 मेडल जीते थे और इस बार अकेले एक साल में हमने 26 मेडल जीते हैं। वैसे ही ओलंपिक में हमने 25 मेडल टोटल जीते हैं, जिसमें से 7 मेडल इस बार जीते हैं, 1 2 का 4, एक गोल्ड, 2 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज। हमने 8 गोल्ड मेडल हॉकी में जीते हैं, 2 आ, हमने जो है ऐसे जीते हैं, एक राजवर्धन सिंह राठौड़, अरे सॉरी अभिनव बिंद्रा, और शूटिंग में 2008 में, और 2021 में टोक्यो में जो है आपके नीरज चोपड़ा। ठीक है, ओके। हॉकी में टोटल हमें दोस्तों जो है आ, मिले हैं शायद 12 मेडल, एक आठ गोल्ड, एक सिल्वर और 3 ब्रॉन्ज। ठीक है, मेजर ध्यानचंद जी का भी बर्थडे था, जिन्होंने 3 गोल्ड मेडल हमें दिलाए थे 29 अगस्त को। उनके बर्थडे पर हम लोग नेशनल स्पोर्ट्स डे मनाते हैं। मेजर ध्यानचंद जी खेल रत्न अवार्ड मिलने लगा 2021 से, उसके पहले उसका नाम राजीव गांधी जी के नाम पे रहता था। विश्वनाथन आनंद पहले अर्जुन पुरस्कार विजेता, पहले खेल रत्न पुरस्कार विजेता भी रहे हैं और 1988 में उन्हें अर्जुन पुरस्कार मिला था, 1991-2 में उन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार मिला था। 1986 1 जुलाई 1986 से वो वर्ल्ड में नंबर 1 रैंकिंग पे थे, मतलब इंडिया के नंबर 1 रैंकिंग पे थे। अभी उन्हें जो है दोस्तों डी गुकेश ने पीछे कर दिया। 37 साल के उनके जो है बादशाहत को खत्म किया है आपके डी गुकेश ने। ओके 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 ओके, तो 26 मेडल, 11 गोल्ड, 5 सिल्वर और 10 ब्रॉन्ज मिला है। ये वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम दोस्तों ये चेंगडू चाइना में हुआ था, जहां एशियन गेम्स हो रहा है, जहां एशियन एथलीट गेम हो रहा है दोस्तों। इंडिया पाकिस्तान का मैच भी चल रहा है, क्या स्कोर है? इंडिया पाकिस्तान का मैच भी चल रहा है, क्या स्कोर है? फटाफट बताइएगा। तो ये दोस्तों गोल्ड मेडलिस्ट की टीम है, जब मैं आपको पीडीएफ दूंगा तो ये सारी आप लोग को इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ठीक है, मनु भाकर ने जैसे वीमेंस के 10 मीटर एयर राइफल में ई वला रिवन ने women's ten metre air rifle में, इन सब ने दोस्तों कमाल किया। ऐश्वर्य प्रताप सिंह ने 50 मीटर राइफल में, इन सब ने दोस्तों कमाल किया है। सिफ्त कौर सामरा ने दोस्तों कमाल किया है। अमन सैनी, प्रगति, आशी चौकसी, मनिनी कौशिक, इन सब ने दोस्तों जो है कमाल किया है। संगमप्रीत सिंह बिस्ला, अवनीत कौर, ऐश्वर्य प्रताप सिंह, इन सब ने दोस्तों गोल्ड मेडल जीत करके कमाल किया। दोस्तों बिहार में एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है वाल्मीकि नेशनल पार्क। ये दोस्तों टाइगर रिजर्व भी है। यहां पे दोस्तों राइनो टास्क फोर्स बनाया गया है, गैंडों के संरक्षण के लिए बनाया गया। ठीक है, बात समझ में आ रही है? ओके, बारिश हो गई वहां सर, चलो बहुत अच्छा हुआ बारिश हो गई, इंडिया की इज्जत बच गई, बिल्कुल सही, जान बची तो लाखों पाए। बहुत कमजोर टीम है हम लोगों की। भाई साहब हमारे जो सबसे वरिष्ठ बैट्समैन हैं वो तो बोल्ड होते हैं यार, जो ओपनर है वो बोल्ड हो रहे हैं। चार रन बना के विराट कोहली को शाहीन अफरीदी बोल्ड कर रहा है, रोहित शर्मा को बोल्ड कर रहा है। ये बुढ़ापे में क्यों खेल रहे हो यार, क्यों इनको खिलाया जाता है हर बार? इनके बुढ़ापे की वजह से इंडिया हार रही है। शुरू टी ट्वेंटी में शुरू के दस ओवर ये इतने खराब रन बनाते हैं कि बास के दस ओवर में कुछ हो ही नहीं पाता है। भाई कैच हो गए होते, बोल्ड होते हो तुम। ये, ये जो सचिन तेंदुलकर का दमदवा जो है वो तो और ना लायक है सरवा, वो, वो हसन रऊफ उनको बोल्ड कर दे रहे हैं। दोस्तों वापस आते हैं, भावनाओं में मैं बह गया था। अमृत भारत स्टेशन जो है दोस्तों <laughs> अमृत भारत स्टेशन में तेरह सौ स्टेशन एयरपोर्ट लेवल के बनेंगे, लेकिन इसमें जो है फर्स्ट जो फेज में पाँच सौ आठ स्टेशंस को हरी झंडी दिख गई है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। चौबीस हजार twenty four thousand four hundred seventy crore रुपए दोस्तों इसमें दिए गए। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर? ओके, चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों भावनाएं तो अपनी लोकल लैंग्वेज में ही निकलती हैं, गाली तो असली जो है आदमी अपने देसी भाषा में ही देता है, है कि नहीं? तो दोस्तों करीब पहले एक हज़ार रेलवे स्टेशंस की बात थी, फिर बारह सौ हुए, अभी थर्टीन हंड्रेड नाइन स्टेशंस हुए हैं, अभी इसमें से पाँच सौ आठ स्टेशन। ठीक है, बात समझ में आ रही है?
उज्जवल आनंद कह रहे सर सैफ का दामाद है ना। अरे भैया सारा अली खान का दामाद वो आ, आ, मंगेतर नहीं है, सारा तेंदुलकर का मंगेतर है। तुम लोग को हर सारा सैफ अली खान की लड़की लगती है? सचिन तेंदुलकर अपनी लड़की का नाम सारा नहीं रख सकता है क्या? तुम लोग का जीके ना वैसे भी बहुत खराब है, जो एग्जाम में नहीं आना वो वाला जीके भी खराब है तुम लोग का। <laughs> भगवान। Vande Bharat express integral coach factory Chennai में बनती है, ठीक है, इंटीग्रल कोच फैक्ट्री चेन्नई में बनती है। 2018 में बनके तैयार हुई थी, ट्रेन 18 इसका नाम है, ठीक है। और 2019 में जो है 2019 में आ, ये पहली चली थी वाराणसी मोदी जी के संसदीय क्षेत्र से दिल्ली तक, फिर दूसरी वाली दिल्ली से कटरा जम्मू कश्मीर यानी कि माता वैष्णो धाम तक, ठीक है। बात समझ में आ रही है, क्लियर है दोस्तों? Joint venture between public sector company Rail Vikas Nigam limited and Russian company metro, क्या नाम है इसका यार, मेट्रो वैगन मैश, इनके बीच में दोस्तों जो है 120 करोड़ रुपए में 120 वंदे भारत ट्रेन बनाने की बात कही है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। आरवीएनएल इसमें 69% की हिस्सेदारी चाहता है, 26% मेट्रो वैगन मैश का रहेगा, 5% में कोई थर्ड रहेगा पार्टनर लोकोमोटिव इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम, ठीक है। रशिया कंपनी के साथ टाइप हुआ है, अभी एलिस्टॉम कंपनी के साथ भी टाई अप हुआ है, ठीक है। बात समझ में आ रही है, ओके, बात समझ में आ रही है। अरे सारा और विक्की तो हमारे यहाँ भी आए थे, हम उनको बोले कि टमाटर वमाटर चाहिए बताओ हमारे पास है, वो सब कहेगी नहीं नहीं मैं नहीं चाहिए, <clears throat> वो सब डाइटिंग पे थे। आप शॉर्ट्स में मैंने उसको डाला भी, आप लोग देखे ही होंगे कि वो टमाटर मैं उनको दिखा रहा हूँ, सारा तेंदुलकर को, विक्की कौशल और सारा आ, वो अली खान दोनों हाथ जोड़ रहे थे। मेरा शॉर्ट्स देखा है कि नहीं तुमने? मेरा मैंने शॉर्ट्स बनाया था जब टमाटर मैं बोला कि तुम्हारे तुमको दूं मैं लाके, तुम लोगों ने देखा नहीं होगा। दोस्तों व्लादिमीर पुतिन ने वैगनर ग्रुप, जो एक प्राइवेट लड़ाका ग्रुप था, वैगनर ग्रुप के हेड को प्लेन क्रैश में मरवा दिया। आपको बताना है वैगनर ग्रुप का हेड कौन था जो प्लेन क्रैश में मारा गया। अभी दोस्तों इस बार का नो, नोबेल इकोनॉमिक्स प्राइज एक रशिया के मानवाधिकारकर्ता को मिला था, एक बेलारूस के मिला था, एक यूक्रेन को मिला था। ये तीनों युद्ध लड़ रहे हैं, रशिया, बेलारूस और यूक्रेन, इन तीनों के मानवाधिकार कार्यकर्ताओं को मिला था। रशिया वाले का नाम था दिमित्री मुरातेव। अभी दिमित्री मुरातेव को विदेशी एजेंट बना करके यूक्रेन का मदद करने वाला व्यक्ति बता करके उसको भी गिरफ्तार करवा दिया है व्लादिमीर पुतिन ने। जी ट्वेंटी के बारे में अगर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो यह भी आएगा कि राष्ट्रीय फूल कमल पर दोस्तों विराजमान है मां धरती, जिसके सेंट्रल में इंडिया है, माता धरती। और भारत पहले लिखा है, फिर दोस्तों 2023 लिखा है, फिर इंडिया लिखा है। तो दोनों भाषा में लिखा है क्योंकि हमारे संविधान में लिखा हुआ है India that is Bharat, India that is Bharat लिखा हुआ है, याद रखिएगा। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों अभी एजुकेशन समिट कहां पर हुआ है? तो हमदन बिन मोहम्मद स्मार्ट यूनिवर्सिटी दुबई में हुआ। दुबई में एजुकेशन समिट हुआ है, ये बात भी याद रखिएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। प्रिगोजिन है हेड, प्रिगोजिन वैगनर ग्रुप के हेड है नहीं थे, मर गए प्लेन क्रैश में, खत्म, टाटा बाय बाय। अब भाई कोई पुतिन को मारने की साजिश रचेगा तो वो जिंदा थोड़ी बचेगा। और सबसे मजे की बात है कि वो रशिया की ही तरफ से यूक्रेन से लड़ रहा था, लेकिन अचानक से वो अब पुतिन के खिलाफ हो गया। वो प्राइवेट मिलिट्री ग्रुप है, यानी कि रशिया में आप अपनी प्राइवेट मिलिट्री ग्रुप भी बना सकते हैं और देश की अपनी मदद कर सकते हैं। यहां से बहुत सारे गोरखा गए थे उस वैगनर ग्रुप में रशिया की तरफ से लड़ने के लिए, पैसा मिलते हैं उसमें लड़ने के लिए। अरे अभी तेरह ही मनेगा, तिरात्रि होगा, दसवां होगा, तुरंत ही वैगनर ग्रुप का नया हेड बना दिया जाएगा। कैसे तुम लोग जो है कि सोच रही हो है? अभी बेचारा मरा है दो दिन पहले, कैसे कैसे लोग रहते हैं। तो दोस्तों अभी जैसे हम लोग का आधार कार्ड है ना, तो हम लोग के दसों फिंगरप्रिंट ले लिए गए बायोमेट्रिक के लिए, आइरिस स्कैन कर लिया गया, आंखों की रेटिना। तो भैया जो है यहाँ पे अब हमसे कॉपी करते हैं लोग कि हमें भी सिखाइए। तो अभी श्रीलंका ने हमसे जो है ये पूरी फैसिलिटी के लिए हम ही उसको फंड भी कर रहे हैं साढ़े चार सौ मिलियन रुपए। ठीक है, आधार की तरह भारत में दोस्तों मौसिप बनाया गया है, मौसिप बनाया गया है आधार की तरह, और ये दस देशों को सर्विस दी गई। किसके द्वारा बनाया गया है ये बताइए, किसके द्वारा बनाया गया है दोस्तों जो है ये बताइए।
दोस्तों इसके बाद आपको बताना है कि माया ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज की जगह पर यूज कर रही है इंडियन आर्मी, ये माया ऑपरेटिंग सिस्टम किसने बनाया है? ठीक है दोस्तों, अमेरिका के जीपीएस की जगह हमारा नाविक है दोस्तों, नाविक हमारा जीपीएस है, ये किसने बनाया, इसका फुल फॉर्म क्या है ये बताइएगा। ठीक है, इसके अलावा और भी एक चीज था, एक और ऑपरेटिंग सिस्टम था जो कि भार ओएस, जो एंड्रॉयड की जगह है दोस्तों, ये किसने बनाया है? भारत ओएस, भारत ओएस नहीं लिखेगा क्या, ओएस लिख दिया। भार ओएस जिसे भारत ओएस कहते हैं, ये एंड्रॉयड की जगह बना है, ये एंड्रॉयड, ये सब हमारा स्वदेशी आइटम है। एंड्रॉयड की जगह भार ओएस, विंडोज की जगह पर माया ओएस, आधार की जगह पर मौसिप, जीपीएस की जगह पर नाविक। क्या लगता है ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि नहीं? पेज बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। ये सब वजन है, इसके बारे में सर्च करके पढ़ो। Maya operating system Indian army use कर रही है, एंड्रॉयड को नहीं यूज और विंडोज को नहीं यूज कर रही है। भार ओएस के बारे में पढ़ो, भार OS Bharat operating system Android की जगह, जिसमें कि आप ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है, इसमें आप जो को ऐसा नहीं कि एंड्रॉयड में जैसे कुछ ऐप जबरदस्ती डाल दिए जाते हैं वो आप हटा भी नहीं सकते, वहां पे आप अपने मन से सारे ऐप डाउनलोड करो गूगल प्ले स्टोर से। नेविगेशन फॉर इंडियन कंसल्टेशन नहीं है, कॉन्स्टिलेशन है। नेविगेशन फॉर इंडियन कॉन्स्टिलेशन। मौसिप तो करीब दस देशों में गया है, मौसिप तो दस देशों में गया है। किसने बनाया है इन सबको बताइएगा। गगन टेक्नोलॉजी का यूज किया है हम लोग ने नेविगेशन में, वो तो साइरस पूना वाला ग्रुप ने किया, पुणे से मुंबई तक। गगन का भी फुल फॉर्म बता दो। गगन टेक्नोलॉजी का यूज करके एक पुणे से मुंबई हेलीकॉप्टर भेजी थी साइरस पूनावाला ग्रुप ने। गगन टेक्नोलॉजी का भी यूज कर बताओ, ये नेविगेशन सिस्टम है।
मौसिप किसने डेवलप किया है? मुझे तो नहीं सही जवाब लग रहा है आप लोगों का। पवन प्रजापति वो सैटेलाइट का नाम है, I R N S S, सात सैटेलाइट भेजे गए थे नेविक में। आज भी मैंने आपको पढ़ाया मछुआरों के लिए इसरो ने कुछ नया लॉन्च किया है, आज सुबह मैंने पढ़ाया था आप लोग को। खैर आगे बढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट पेज पढ़ा दिया मैंने, बहुत इंपॉर्टेंट पेज है, इसके बारे में सर्च करिए और से ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। ओके, thank you बोलने की जरूरत नहीं है, ना ना ना, मेरा फर्ज था ये। श्रीलंका की नई कैपिटल श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टे है, कोलंबो इसकी जो है दोस्तों पुरानी कैपिटल है। रुपीज यहाँ की करेंसी है। रानिल विक्रम सिंह के प्रेसिडेंट है, प्रधानमंत्री है दिनेश गुणवर्धने। राम सर्किट, श्री राम सर्किट भी दोस्तों इन्हीं के साथ बनाई गई है, पूरी रेलवे के, के लिए दोस्तों, सारे टूरिज्म को बढ़ाने के लिए इनको यूज किया गया है। श्रीलंका को सबसे ज्यादा पैसे हमने दिए, फूड इमरजेंसी यहाँ लग गई थी, एकदम विदेशी मुद्रा भंडार खत्म हो गया। सब thank you sir, thank you sir सब लोग लिख रहे हैं, इसका मतलब आज का इतना ही रखा जाए। तुम लोग सौ लाइक कर दो तो मैं हटा दूं। निसार भी लॉन्च किया गया, निसार अभी लॉन्च नहीं किया गया है। निसार जो कि नासा और इसरो मिलके बना रहे हैं, ना, निसार नासा और इसरो मिलके बना रहे हैं। ल्यूपेक्स अगला जो है चंद्रमा मिशन है जो इंडिया जापान मिलके बना रहे हैं, यानी कि इसरो और जाक्सा मिलके बना रहे हैं। नासा और इसरो निसार बना रहे हैं। निसार का फुल फॉर्म है NASA ISRO synthetic aperture radar, और ल्यूपेक्स ल्यूनर वाला जो है अगला अभियान है जो कि जाक्सा के साथ मिलकर के चल रहा है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। नभ मित्रा, नभ मित्रा बिल्कुल सही, आज सुबह मैंने आपको पढ़ाया था कि इसरो ने नभ मित्रा लॉन्च किया है, नभ मित्र लॉन्च किया है, नभ मित्र मछुआरों के लिए। ओके, हंड्रेड आप लोगों ने लाइक कर दिया तो मैं जो है पढ़ाना जो है यहीं पे समाप्त कर दूंगा। गगन का फुल फॉर्म है जो है GPS aided geo augmented navigation, very good. LUPEX का है lunar polar exploration, very good very good very good. NISAR का आप लोगों ने लिख दिया। गगनयान में व्योम मित्र रोबोट जाने वाली है, पहले रोबोट जाएगा फिर इंसान जाएंगे, पहले रोबोट जाएगा फिर इंसान जाएंगे, ठीक है दोस्तों। कोलंबो में एशियन क्रिकेट काउंसिल का हेडक्वार्टर है जो एशियन गेम्स कराते हैं। एशियन गेम्स कौन कराता है? एशियन क्रिकेट काउंसिल कराता है। जो एशियन गेम्स आज चल रहा है वो एशियन क्रिकेट काउंसिल कराता है, जिसका हेडक्वार्टर कोलंबो में है और जिसके हेड हैं जय शाह। आईसीसी के हेड हैं ग्रेग बार्कले, न्यूजीलैंड वाले, इसका हेडक्वार्टर दुबई में है और इसमें जय शाह जो है फाइनेंस कमेटी के हेड हैं।
बीसीसीआई का हेडक्वार्टर है वानखेड़े स्टेडियम मुंबई, जहां सचिन तेंदुलकर की मूर्ति लगाई गई है। शाहजहां स्टेडियम यूएई में है दोस्तों, जहां पे सचिन तेंदुलकर के नाम से स्टैंड बनाया गया। दोस्तों सचिन तेंदुलकर के नाम से गेट का नाम रखा गया, ब्रायन लारा के नाम से रखा गया। सिडनी क्रिकेट ग्राउंड ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया का क्वींसलैंड स्टेट में जो है इस बार कॉमनवेल्थ का कराने में असमर्थ घोषित कर दिया कि हम हाथ खड़ा कर दिया, कॉमनवेल्थ नहीं करा पाएंगे। 24 अप्रैल को सचिन तेंदुलकर का 50वां बर्थडे था, इसलिए ये सब चीज हुआ है। Sachin at the rate fifty book आई, बोरिया मजुमदार ने लिखी है। Aditya L one P S L V fifty seven से 2 सितंबर को लॉन्च किया गया। एशिया कप का होस्ट पाकिस्तान है, लेकिन भारत जाने को तैयार नहीं हुआ पाकिस्तान, तो उसे श्रीलंका में किया जा रहा है। फाइनल भी श्रीलंका में ही होगा। जैसा अट्ठा मारते हैं, अब आप कहोगे सर अट्ठा नहीं होता, तो भैया मैं दिखाता हूं अट्ठा होता है। जैसा कैसे अट्ठा मारते हैं देखो, ऐसे देखो, दो आया, छह आया, ये देखो आठ आया, तो अट्ठा हुआ कि नहीं हुआ? ये देखो अट्ठा हुआ, 528 अट्ठा हो गया। तो अट्ठा मारते हैं, ये जैसा ही मारते हैं अट्ठा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए वेरी गुड। इसीलिए उन्हें जो है कितना अनुभव है क्रिकेट का, इसीलिए उन्हें दोस्तों आईसीसी में फाइनेंस कमेटी का हेड बनाया गया, बीसीसीआई में सेक्रेटरी बनाया गया, एसीसी में दोस्तों हेड बनाया गया और आईपीएल में भी सेक्रेटरी हैं। आईपीएल में जो खेल मंत्री हैं अनुराग सिंह ठाकुर, उनके छोटे सगे भाई अरुण सिंह धूमल हेड हैं और सेक्रेटरी जो है जैसा ही है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया, शानदार। जो मतलब पूछ रहे हैं इसका मतलब वो कि स्कूल में पढ़ाई करते थे और लास्ट बेंच पे बैठ के क्रिकेट नहीं खेले हैं, इसका मतलब है ये लोग बहुत पढ़ने वाले हैं जिन्होंने मतलब पूछा है। सिरसिद इसीलिए गेम चेंजर बैच पूरा देख ले, सब जितने आवारे हैं अभी तक गेम चेंजर बैच नहीं देखे। गेम चेंजर बैच जो 50 लेक्चर्स है Banking awareness का प्लेलिस्ट, वो जरूर देख लीजिए आप लोग। मैं बैक बेंच पे ही रह जाएंगे, सिरसिद सिलेक्शन लेके निकल जाएगा। दोस्तों इस बार जो है भारत नेट योजना के बारे में 15 अगस्त को मोदी जी ने बात की, लखपत दीदी योजना की बात की मोदी जी ने 15 अगस्त को।
और इसके बाद दोस्तों जो है किस योजना की बात की थी? पीएम ई बस सेवा की बात की थी, ई बस सेवा की बात की थी और पीएम विश्वकर्मा योजना की भी बात की थी, पीएम विश्वकर्मा योजना की भी बात की थी। ठीक है, तो ये सारी योजनाएं जो हैं 15 अगस्त को मोदी जी ने इन सब चीजों पे बात करी थी, इसलिए इसको पढ़ लीजिएगा। ठीक है, क्लियर है, बात समझ में आ रही है? ओके। तो दोस्तों लखपत दीदी जो है ये योजना है, भारत नेट प्रोजेक्ट योजना है, पीएम ई बस सेवा योजना है 169 का सिटीज में। पीएम विश्वकर्मा योजना 17 सितंबर को विश्वकर्मा जयंती के दिन, मोदी जी के बर्थडे वाले दिन लॉन्च होगा। ओके, 18 जो कारीगर वाले व्यवसाय हैं उनको, उनके लिए लॉन्च होगा। इसके बारे में मैंने शॉर्ट्स बनाया है, इन सब के बारे में मैंने शॉर्ट्स बनाया है, आप लोग उसको पढ़ लेंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है। विश्वकर्मा योजना का पहले नाम विश्वकर्मा कौशल सम्मान था, विकास योजना। उसके पहले इसका विकास योजना नाम था विकास का संवर्धन योजना। उसके पहले इसका नाम था उस्ताद योजना। तो बहुत सारी योजनाओं का नाम बदल बदल के विश्वकर्मा योजना कर दिया गया। ठीक है, हाँ, विश्वकर्मा योजना में एक कंफ्यूजन है कि कई 2 लाख लिखा हुआ है, कई 3 लाख लिखा हुआ है। तो सर हम क्या पढ़ें, 1 लाख की 3 लाख? तो भैया फर्स्ट फेज में 1 लाख रुपए का लोन मिलेगा, सेकंड फेज में 2 लाख का लोन मिलेगा, यानी कि टोटल 3 लाख का लोन मिलेगा, अप टू 3 लाख है इसीलिए। तो इस तरीके से है, आप लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर कहीं तो 2 लाख लिखा है, कहीं 3 लाख लिखा है, हम क्या समझें। तो 1 + 2 = 3 ऐसे है, 3 लाख तक का लोन मिलेगा। दोस्तों भारत नेट प्रोजेक्ट में 399 रुपए पर मंथ में अनलिमिटेड जो है डेटा मिलेगा। दोस्तों ब्रॉडबैंड सेवा गांव में मिलेगी, उन जगह पर जहां एयरटेल जियो नहीं पहुंच पा रहे हैं वहां पे ओटीटी ऑफर भी मिलेंगे। दोस्तों केंद्र 50% पैसा देगा और 50% पैसे जो है वो राज्य सरकार देगी। ये फाइबर कनेक्शन, ब्रॉडबैंड कनेक्शन गांव के विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर्स को दिया जाएगा ताकि वो अपने व्यापार को अच्छे से कर दें। ठीक है, बात समझ में आ रही है, क्लियर है? सौरभ कुमार कर सर शॉर्ट्स 1,72,000 हो गया, कौन सा वो रूल 167 वाला क्या फेसबुक पे? कि एक तो राम नंदाचार्य जी वाला भी बहुत अच्छा बढ़ गया, वो भी 1 लाख से ऊपर हो गया फेसबुक इंस्टाग्राम पे, है ना।
हाँ, फाइव परसेंट का ब्याज मिलेगा इसमें विश्वकर्मा योजना में। हाँ मैंने पढ़ाया, एक बार पढ़ लेना, शॉर्ट्स में मैंने बताया हुआ है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए, ओटीटी प्लेटफॉर्म को कौन रेगुलेट करता है, फटाफट बताओ दोस्तों। ये ये जो है योजना 2011 में लॉन्च हुई थी, जिसे भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क दोस्तों मैनेज करता था। ठीक है, क्लियर है। कैबिनेट ने एक लाख उनतालीस हजार करोड़ रुपए दिए थे छह लाख चालीस हजार गांव के लिए। अब भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क बीएसएनएल में मर्ज हो गया है, ये बात भी याद रखिएगा। कई लोग कह रहे सर 101 लाइक हो गया, बस करिए पढ़ाना। अच्छा चलो ठीक है, बस इसी योजना के बारे में पढ़ा दूं, भारत नेट के बारे में बंद कर दूंगा। ठीक है, ओके। एक लाख चौरानवे हजार गांव को अभी तक कनेक्ट किया जा चुका है। ठीक है, योजनाओं के बारे में डिटेल में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस आ सकते हैं, इसलिए मैं आप लोग को हर योजना को डिटेल में पढ़ा देता हूं। ठीक है, भारत नेट परियोजना क्या है? नेशनल ऑप्टिकल फाइबर अक्टूबर 2011 में लॉन्च किया गया था और 2015 में इसका नाम बदल के भारत नेट प्रोजेक्ट कर दिया गया। ऑप्टिकल फाइबर की यूज करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा रूरल ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रोग्राम है। भारत ब्रॉडबैंड नेटवर्क द्वारा इंप्लीमेंटेड ये प्रमुख मिशन है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। टेलीकॉम मिनिस्टर कौन है हमारे देश के? अश्विनी वैष्णव जी हैं, ये भी याद रखिएगा। जियो और एयरटेल से प्रतिस्पर्धा करना है, जहां पे ये लोग नहीं पहुंच पा रहे वहां पे पहुंचना है। माइटी मिनिस्टर, बिल्कुल माइटी मिनिस्टर ही अश्विनी वैष्णव टेलीकॉम मिनिस्टर भी हैं, बिल्कुल सही है। इसका लक्ष्य देश भर की ढाई लाख से अधिक ग्राम पंचायतें, देखिए छह लाख चालीस हजार गांव हैं और ढाई लाख ग्राम पंचायतें हैं, ये दोनों अलग अलग आंकड़े हैं, इसको याद रखिएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए चलिए तो एक नई न्यूज के साथ आपको छोड़ के जाते हैं, कल उसके इसके बारे में कल पढ़ाएंगे। ठीक है, एक नई न्यूज के साथ आपको छोड़ के जाते हैं। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। सोनी और जी का मर्जर हुआ, कलवर मैक्स, वेरी गुड, बहुत अच्छा। चलिए लाइट भी चली गई, बहुत अच्छे समय पे लेक्चर क्लोज कर रहा हूं मैं। लाइट भी चली गई, इन्वर्टर आवाज करने लगा। लाइक कर दीजिए सब लोगों को, शेयर करिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाइए आपके सर के चैनल को। इस समय लोगों को जरूरत भी होगी, उन जरूरतमंदों तक इस चैनल को पहुंचाइए। ठीक है, क्लियर है। चलिए bye bye, take care, love you all, God bless you all.